आपके विरोधी कह रहे हैं कि ये पति पत्नी विधायक सांसद पब्लिसिटी के भूखे हैं।
कि Hanuman Chalisa पढ़ने से राजद्रोह, वो भी बाला साहब ठाकरे की पार्टी के माध्यम से लगाया जाता है, जो बाला साहब ने हमेशा हिंदुत्व का संरक्षण किया है।
आपने संजय राउत से पूछा नहीं जब आप लोग एक ही संसदीय समिति में ले में थे कि भाई आप मुझे धमका क्यों रहे थे?
अब मैं चौदह दिन जेल भुगत के आई हूँ, तेरह दिन, और मुझे जेल में डालने वाले सामने बैठे, इन्हें पूछिए इन्होंने क्यों डाला मुझे।
हमने सोशल मीडिया पे जब इन्फॉर्म किया अपने व्यूअर्स को कि हम Navneet Rana और रवि राणा का इंटरव्यू करने जा रहे हैं तो बहुत सवाल आए। उसमें से जो सबसे कॉमन सवाल थे वो दरअसल यही थे कि अमरावती की और महाराष्ट्र की तो बहुत सारी समस्याएं हैं, तो फिर विधायक सांसद दंपत्ति को सबसे बड़ा मसला Hanuman Chalisa का क्यों लग रहा है?
सर मैं आपको बताती हूँ, समस्या Hanuman Chalisa इम्पॉर्टेंट करके नहीं, महाराष्ट्र में जो समस्या आई है, हमारा ये सिर्फ रिक्वेस्ट थी मुख्यमंत्री से, संकट मोचन को हम सब कब याद करते हैं? जब हमारे पे संकट आता है।
हम्म।
अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो हम आपके घर के बाहर आके पढ़ेंगे और संकट दूर हो, इसकी प्रार्थना हम संकट मोचन से करेंगे।
कह रहे हैं आपके पास जो पैसा आया है ना उसमें दाऊद का पैसा भी है।
अरे बाप रे,
जी।
वो हमेशा मेरी मुल्की के एक टांग वाले लोग हैं कि मैं हमारी आवाज़ सुनो।
पर आपके एक प्रतिद्वंदी हैं शिवसेना के जिलाध्यक्ष दिनेश बूब, वो कहते हैं कि ये तो बिल्कुल विनम्र नहीं, बहुत मार धरते हैं। मारपीट की थी आपने उनके साथ? मारा
मारा नहीं, सबक सिखाया। बड़े बड़े जो पुराने नेता है उनकी हकाल पट्टी की करी गई, सब कुछ हुआ।
क्या की गई? ये तो बड़ा दिलचस्प शब्द है।
उसको बोलते हैं हकाल पट्टी। हकाल पट्टी मतलब,
अकाल पट्टी की गई।
ये हमारे महाराष्ट्र की लैंग्वेज है।
हकाल पट्टी मतलब एक
आप लोग क्या विरोधियों का नाम नहीं लेते हैं क्या?
मैं तो खुलेआम लेती हूँ सर, मेरी स्टाइल बहुत अलग है, जैसे The Lallantop में है वही स्टाइल से Navneet Rana है।
जी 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 बोलिए। अच्छा, हाँ जी। सियासत में जतन होते हैं कि नाम की इंद्राजी ऐसी हो कि इतिहास बन जाए। मसलन ये इतिहास कि पहली दफ़ा कोई महिला निर्दलीय चुनाव जीतकर Lok Sabha में पहुंची, या फिर ये इतिहास कि एक विधायक ने ये तय किया कि मैं शादी तो करूंगा लेकिन एक पॉलिटिकल तामे-झामे के बजाय सामूहिक विवाह समारोह में शामिल होऊंगा, या फिर ये इतिहास कि विधायक और सांसद पति पत्नी को एक साथ गिरफ्तार कर लिया गया हो। इल्ज़ाम Hanuman Chalisa को पढ़ने का है, राज्य के अमन चैन को भंग करने का है, मुख्यमंत्री की शान में गुस्ताखी का है, या फिर राजद्रोह का है। 124 ए जिसके दुरुपयोग को लेकर लगातार देश में विमर्श जारी है और सुप्रीम कोर्ट ने भी इस पर्टिकुलर मसले में भी दखल दिया है। इन सब पर बात करेंगे Neta Ji Ghere Mein के नए एपिसोड में, जिसमें हमारे मेहमान हैं अमरावती से सांसद Navneet Rana जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका। और बड़नेरा, इसको कैसे उच्चारित करते हैं, क्योंकि मराठी में हिंदी से कुछ कुछ उच्चारण अलग हो जाते हैं। बड़नेरा है, बड़नेरा है, बड़नेरा।
बडनेरा।
ये वर्ड है वो बरगद वाला, उससे बना है क्या?
ये अंग्रेज़ों ने रखा हुआ नाम है, चेंज करें, चेंज करेंगे उसको।
अंग्रेजों का रखा हुआ नाम है। अच्छा जी, पहले तो हालिया मुद्दे पर आते हैं और उसके बाद फिर आप लोगों के राजनीतिक इतिहास पर जाएंगे और आपके विरोधी जो आपको सम्मान बख्शते हैं उस पर भी आपके हिस्से की प्रतिक्रिया जानेंगे। आप फिलहाल ज़मानत पर हैं, दिल्ली में हैं, कई बड़े नेताओं से मुलाकात भी कर रहे हैं, इंटरव्यू भी दे रहे हैं। Amit Shah से आपकी मुलाकात हुई, देश के गृह मंत्री?
ये ऐसा है कि मुलाकात तो हुई है पर मीडिया के सामने बोलने लायक नहीं, क्योंकि कुछ कॉन्फिडेंशियल बात हुई है और जो हमारे साथ हुआ है उसके बारे में पूरा डिस्कशन भी हुआ है। और मुझे लगता है कि जो हमारे साथ हुआ है वो केंद्र से सभी नेता, चाहे देश के पंतप्रधान हैं, देश के गृह मंत्री हैं, वो पूरी अपडेट हमारे ले रहे थे कि हमारे साथ ऐसा गलत क्यों राज्य सरकार ने किया, किस तरह से मुख्यमंत्री राजद्रोह का ऑफेंस दाखिल करके Hanuman Chalisa को लेके पहली बार देश में कोई एमपी और एमएलए को अरेस्ट किया जाता है, घर के अंदर से लॉकअप में डाला जाता है, जेल में डाला जाता है, एक महिला सांसद को जिस तरह से तकलीफ दी जाती है, इसकी पार्लियामेंट ने भी खुद पूरी जानकारी रात को दो बजे ली। जब रात को बारह बजे के बाद अरेस्ट किया जाता है, लॉकअप में डाला जाता है, उसके बाद पार्लियामेंट के जो अध्यक्ष है आदरणीय ओम बिरला जी, उन तक बात जाती है, तब इमीडिएट मुंबई के सीपी से पूरी माहिती मांगी जाती है किस आधार पे उनको अरेस्ट किया, क्यों किया। और मुझे लगता है पहली बार पार्लियामेंट से कोई दो बजे फैक्स मुंबई सीपी को जाता है और छः बजे मुंबई सीपी को डिटेल देना पड़ता है कि ये वजह से हमने अरेस्ट किया है और क्यों अरेस्ट किया है, पार्लियामेंट सीपी को पूछती है। तो ये बड़ा, ये जो है, जो हुआ है, मुझे लगता है देश में पहली बार ऐसा हुआ है कि Hanuman Chalisa पढ़ने से राजद्रोह, वो भी बाला साहब ठाकरे की पार्टी के माध्यम से लगाया जाता है, जो बाला साहब ने हमेशा हिंदुत्व का संरक्षण किया है। पर हिंदुत्व को भूलने वाले उद्धव जी ठाकरे, इन्होंने अपनी मगरूरी, अपना घमंड, अपना क्रूरता, ये जो राजनीतिक पद पे बैठने के बाद एक लोक प्रतिनिधि के साथ जो किया है, एक Hanuman Chalisa को लेके जो किया है, पूरे देश के हनुमान भक्त, राम भक्त ये देख रहे हैं कि हनुमान Hanuman Chalisa पढ़ने वालों को राजद्रोह दाखिल किया जाता है, एक महिला और एमएलए और एमपी को लॉकअप में डाला जाता है, उसको हरासमेंट किया जाता है, उसको परेशान किया जाता है और जेल में डाला जाता है चौदह दिन। ये भारत के लिए सबसे दुर्भाग्य की बात है।
चौदह दिन या ग्यारह दिन?
तेरह दिन था, तेरह दिन
दो दिन लॉकअप में।
था और जेल में।
और ग्यारह दिन जेल में। ओम बिरला जी का जिक्र हो रहा था, आप हमारे देश की सांसद हैं, क्या बातचीत हुई आपकी उनसे?
सर जिस दिन मैं दिल्ली आई उसी दिन उन्होंने समय देकर दिया और उस वक्त मैं उनके पास गई और पूरी पीड़ा उनको बताई। और हमारे ओम बिरला जी, मेरा तो फर्स्ट टाइम एक्सपीरियंस है और फर्स्ट टाइम या ये तीन वर्षों में दो वर्ष तो मेरे कोविड में चले जाते हैं, पर उसी दौरान जब भी हम पार्लियामेंट में काम करते समय, हाउस में काम करते समय सभी के मुख्य से शब्दों में सुनाई देते हैं जो बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस के फर्स्ट टाइम ऐसे स्पीकर मिले हैं जो हर व्यक्ति की आवाज़ यहाँ पर उठाने के लिए परमिशन देते हैं। और उनसे मिली, उन्हें सब पीड़ा बताई, उन्होंने फिर बताया रात में दो बजे कैसे पार्लियामेंट खोला गया, कैसे वहाँ से ऑफिस से मेल किया गया और कैसे वहाँ से जवाब कितने बजे आया। तो पूरी रात उस दिन पार्लियामेंट हाउस चला, हमारा पार्लियामेंट का ऑफिस बिरला साहब का चला, स्पीकर ऑफिस चला।
ऑफिस चला, स्पीकर ऑफिस चला।
तो मुझे लगता है कि ये सब चीज़ें जब उनके सामने रखी, कैसे उन्होंने बिहेवियर किया, फिर उसके बाद उनको मैंने जो कंप्लेन दी उसके मुताबिक उन्होंने प्रिविलेज दाखिल करने के लिए आगे रिकमेंड किया और मैंने फिर प्रिविलेज दाखिल किया, क्योंकि जो घटना हुई है पूरे देशवासियों ने देखा है। मेरे लिए तो वो अत्याचार है मुझ पर, कुछ नहीं करके भी अगर आप पे देशद्रोह लगता है, अगर कुछ नहीं करके भी हेट्रेट निर्माण के ऑफेंस लगते हैं यहाँ पर, तो मुझे लगता है वो सब चीज़ें उनके सामने रखी और उन्होंने उसकी दखल लेके प्रिविलेज में उन्होंने रिकमेंड करके और फिर प्रिविलेज के कल स्टेटमेंट भी हुआ मेरा।
अच्छा, एक शिकायत आपने और दी थी हमारे देश के लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी को मार्च 2021 में। जी, अरविंद सावंत वाली शिकायत पर क्या हुआ?
जी ने मैं आपको बताती हूँ, उन्होंने उस कॉरिडोर में जिस दिन मुझे जेल में डाला, पहले तो मैं आपको वो बताती हूँ, तो उस दिन मुझे क्लिक हुआ कि शिवसेना के एमपी ने मुझे पहले इंटीमेट कर दिया कि ये बारी तुम्हारे नंबर पे आने वाली है।
क्या बोला था आपके हिसाब से अरविंद सावंत ने?
मुझे मेरे हिसाब से सर उन्होंने जो बोला वही बताया मैंने।
नहीं नहीं, मैं तो
और मेरे पीछे जो member of parliament, see I am there to defend myself, I am not here to defend somebody is there who is listen. पर मेरे साथ में जो मेरे पीछे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बैठे थे, उन्होंने भी वो शब्दों का आ, सुना।
हम्म,
और मैंने एक हाउस के अंदर की बात पार्लियामेंट जब मैं उठा रही थी कि सौ करोड़ का जो घोटाला वहाँ पर हुआ आ, संजय वाजे के नाम से, जब सचिन वाजे के नाम से, तब मैंने जब वो रेस किया, रेस करने के बाद उन्होंने अपोज करते हुए जब वो क्रॉस कर रहे थे मेरी लेन, तब उन्होंने कहा कि अब तुम्हारी बारी है जेल जाने की।
ये हाउस के अंदर की बात है, सचिन वाझे,
This was the line as used by Arvind Sawant ji that time. तो जिस दिन मुझे जेल भेजा गया उस दिन मुझे समझ में आया कि इनकी प्रोसीजर उस समय के पहले से शुरू हो गई कि Navneet Rana को, रवि राणा को कैसे जेल भेजना है। उस पर भी जो कंप्लेन मैंने, यस मैंने कंप्लेन की, फिर उनसे बात की गई, ओएसडी ने बात की, बिरला साहब ने खुद बात की।
आपने कंप्लेन की थी? हम्म,
मैंने उनको ये भी कहा कि आप जो मेंबर ऑफ पार्लियामेंट पीछे बैठे हैं उनको भी आप बुला के आप ये
कौन बैठा था पीछे?
हैदराबाद आंध्रा के राजमंड्री के हमारे एमपी हैं भरत करके, वो जस्ट बिहाइंड मी।
हम्म। हम्म।
और मैंने उनको पूछ मैंने उनको पूछा, बिकॉज मैं तो कंफ्यूज हो गई थी कि ऐसा कोई थ्रेट आपको हाउस के अंदर कैसे कर सकता है।
हम्म।
तो मुझे लगा शायद मैंने कुछ गलत सुन लिया हो, तो मैंने टर्न करके पूछा कि मैंने आपने सुना व्हाट ही सेड? तो I said I don't know, I am in shock कि sudden off I have heard something like that that is not used to my ears. तो मैं उनको पूछा, मैंने बोला आपने सुना? बोले यस। मैंने I said what you heard. मैंने उनको ये नहीं बोला कि आपने ये सुना क्या, मैंने उनको ये पूछा आपने क्या सुना?
हम्म।
उन्होंने कहा कि now he said कि because they are not very good in Hindi, तो उन्होंने मुझे कहा कि अभी वो तुम्हारी बारी है जेल के अंदर डाल जाने की। He said this line.
हम्म।
Then I realise कि what I heard it was true. और जब जिस दिन मुझे जेल में इन्होंने डाला उस वक्त वो सब चीज़ें चित्र बाहर आई कि भाई इनकी पहले से ही प्लानिंग थी Navneet Rana Ravi Rana को अंदर डालने के लिए, और ये मौका उनको अंदर डालने के लिए मिला।
हम्म। जब हम लोग आपके बारे में रिसर्च कर रहे थे, आप दोनों लोगों के बारे में, तो आपके विरोधियों ने आपके लिए ख़ास तौर पर एक बड़े दिलचस्प तीन शब्द इस्तेमाल किए। उसको आप तारीफ़ मान सकते हैं, बुराई मान सकते हैं, जूरी इज़ आउट। उन्होंने कहा कि बहुत ज़िद्दी है रवि राणा, बहुत मेहनती है और पब्लिसिटी का बहुत भूखा है। आपके विरोधी कह रहे हैं कि ये पति पत्नी विधायक सांसद पब्लिसिटी के भूखे हैं, पब्लिसिटी पाने के लिए इनको लगा अच्छा राज ठाकरे ने कहा कि अजान होगी अगर लाउड स्पीकर पे तो Hanuman Chalisa होगी, तो उन्होंने लीड लेते हुए, झगड़ा ठाकरे ब्रदर्स का था, लीड लेते हुए वहां पहुंचे कि इनको पब्लिसिटी मिल जाए, और फिर जब इनको लगा कि ये तो लेने के देने पड़ जाएंगे, तब इस पर भी राजी हो गई कि अच्छा ठीक है, अगर अमन चैन भंग होता है तो हम अपने घर पे रहेंगे, हम मुख्यमंत्री आवास के बाहर Hanuman Chalisa नहीं पढ़ेंगे।
नहीं, लीड तो ले ली ना हमने।
क्या है आपके हिस्से का सत्य?
क्या है, देखिए, मैं बहुत ही नॉर्मल परिवार से हूँ। एक किसान परिवार में मेरा जन्म हुआ और हमारे घर में कोई भी पॉलिटिकल नहीं था। मैंने जब 2007 से मैंने सोशल एक्टिविटी का काम शुरू किया, जहां मुझे ऐसा लगा कि गरीब पढ़ने वाले विद्यार्थी है, किसान लोग है, बेरोजगारी है, जहाँ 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 अन्याय होता है, कोई कॉलेज के स्टूडेंट है, ग्राउंड लेवल पे कोई डेवलपमेंट के इशू है जो सरकार कर नहीं पा रही है, वहाँ के एमएलए कर नहीं पा रहे, एमपी कर नहीं पा रहे, मिनिस्टर कर नहीं पा रहे, तो काफ़ी मैंने दो तीन तीन चार साल पूरा सोशल वर्क किया।
हम्म हम्म।
पहले ज़मीन पे आज की ज़रूरत क्या है जनता को, पब्लिक को क्या चाहिए, वो मैंने पूरी तरह से उसका अभ्यास किया, उसके लिए लड़ा और उसके बाद मैं राजनीति में आया।
युवा स्वाभिमान पक्ष तभी बनाया था
युवा स्वाभिमान मैंने एक संगठन शुरू किया था युवा स्वाभिमान के नाम से। फिर बाद में मैं उस संगठन के नाम से एमएलए का चुनाव लड़ा। एमएलए का चुनाव लड़ा बडनेरा से, तब मेरे सामने कई दिग्गज नेता खड़े थे जो कोई होम मिनिस्टर से जुड़े हुए थे, कोई सीएम से जुड़े हुए थे, पूरे सत्ता में थे, पावर में थे।
बडनेरा से।
और उस पावर में रहने वाले लोगों के खिलाफ जब मुझे लड़ाई लड़ना पड़ा तो जब नेता सब मेरे खिलाफ एक हो जाते थे तो जनता मेरे साथ रहती थी।
हम्म। हम्म।
तो जनता मेरे साथ रहती थी कि इसलिए कि मैं पब्लिक में रात दिन काम करता हूँ। आधे रात को भी अगर दो बजे भी किसने फ़ोन मेरा बजाया तो मेरा फ़ोन उठता है, उसको जो सेवा चाहिए वो मैं देता हूँ। और कोई पेशेंट है, किसी का कुछ प्रॉब्लम है, किसी को किसी आधे रात को मेरी ज़रूरत है, किधर आग लगी है, कोई बह के गया है, कोई भी ज़रूरत है, वहाँ पे मैं हमेशा पब्लिक के साथ खड़ा रहा हूँ। और मुझे लगता है कि एक परंपरा मैंने वो ज़िले में चलाई कि नेता होना चाहिए या राजनीति में कोई कार्यकर्ता होना चाहिए तो ग्राउंड लेवल पे होना चाहिए। कोई नेता के सामने झुकने के लिए मैं राजनीति में नहीं आया, मैं राजनीति में आया जनता के सामने झुकने के लिए। और जनता के हर जवाब, हर सवाल का जवाब मेरे पास रहना चाहिए, वही नेता होना चाहिए, वही नेता होता है। अगर समझ लो आज कोई नेता आता है, उसकी हाजी हुजूरी करते हैं, उसके आगे पीछे घूमते हैं, वो रवि राणा का नेचर नहीं है। इसलिए लोग जिद्दी बोलते हैं कि मैं काम करता हूँ तो पब्लिक के लिए करता हूँ, ठोक बजा के करता हूँ। कोई अगर मिनिस्टर है, अगर जनता के बीच में आता है, जनता काम नहीं करता है, उसके लिए लड़ता हूँ और लड़ने के साथ साथ उसको हर पब्लिक के सवाल का जवाब भी मांगता हूँ। ज़रूरत आई तो मैंने सीएम की गाड़ी भी रुका है, मिनिस्टर की गाड़ी रुकाई, कई बड़े बड़े ऑफिसरों की गाड़ी रुकाई, क्योंकि मुझे लगता है एसी में बैठने वाले, कैबिन में बैठने वाले अधिकारी हो या मिनिस्टर हो, अगर वो ज़मीन में उतर के लोगों के काम नहीं करते हैं, वहाँ रवि राणा लड़ता है, वहाँ झगड़ता है, वहाँ रोकता है, तो उसके लिए अगर कोई जीत करता हूँ मैं पब्लिक के काम के लिए तो मुझे जिद्दी कहा जाता है।
और ये जो आप दोनों को पब्लिसिटी का भूखा बताया जा रहा है।
कोई कोई अगर समझ लो कोई कोई एमएलए, एमपी या कोई पॉलिटिशियन लोग जो नहीं कर पाते वो हम लोग करते हैं, इसलिए हमको पब्लिसिटी मिलती है। अगर मैं वही अगर पब्लिक के लिए नहीं लड़ूँ और किसी नेता की कुर्सी के सामने झुक जाऊँ तो मुझे पब्लिसिटी मिलने का सवाल ही नहीं है। अगर वही पब्लिक के लिए मैं नेता की कुर्सी को लात मारता हूँ या मंत्रालय के जाके झगड़ता हूँ या मिनिस्टर से झगड़ता हूँ या ऑफिसर से झगड़ता हूँ तो उससे मेरे पब्लिसिटी मिलती है। अगर लोगों का काम होता है और मुझे पब्लिसिटी मिलती है तो बाकी लोगों को जलने की ज़रूरत नहीं है, उसका द्वेष करने की ज़रूरत नहीं है। तो पब्लिसिटी हमारे हाथ में नहीं है, हमारे काम से पब्लिसिटी हमको मिलती है। अगर वहाँ पे राज ठाकरे ने बोला है कि मस्जिद के सामने भोंगा लगाना है, ये हमारा इशू नहीं था। अगर राज ठाकरे कुछ फतवा निकालता है, राज ठाकरे का कोई इशू है, कोई एजेंडा है, वो एजेंडा का पालन करना हमारा काम नहीं है। हमारे यहाँ महाराष्ट्र में किसान तकलीफ में है, बेरोजगारी बढ़ चुकी है, वहाँ पे लोड शेडिंग बड़े पैमाने में है, एसटी कामगार आत्महत्या कर रहे हैं और पूरी बुरी हालत है महाराष्ट्र की कि महाराष्ट्र में पहली बार ऐसे मुख्यमंत्री मिले जो दो ढाई साल मंत्रालय जाते नहीं, दो ढाई साल से कोई जिले में जाते नहीं, एमएलए एमपी और किसी को ज़रूरत है उसको दो दो साल मुख्यमंत्री मिलते नहीं। ये महाराष्ट्र में नहीं, पूरे देश में Uddhav Thackeray ऐसे मुख्यमंत्री बने महाराष्ट्र के जो जनता से तो दूर है पर जो जनता के लोक प्रतिनिधि है उनसे भी दूर है। तो जब मैं उसके खिलाफ आवाज़ उठाता हूँ हरदम उनको टाइम मांगता हूँ तो हमको दो दो साल टाइम दिया नहीं जाता। मंत्रालय जाते हैं तो वहाँ मिलते नहीं है। आज मंत्रालय में देवेंद्र फडणवीस जब मुख्यमंत्री थे तब वहाँ पे हफ्ते में दो बार पूरे एमएलए एमपी उनको मिलने का टाइम रहता था फिक्स, कि हफ्ते में दो बार एमएलए एमपी को मिलते थे, उनके एरिया की क्षेत्र की समस्या सुनते थे, उस पर मीटिंग लगाते थे, उस पर बात करते थे।
हम्म।
और मुख्यमंत्री सहायता निधि करके होता है जो कक्ष जो है वो कक्ष पहली बार देश में मुझे लगता है देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री बनने का शुरू किया। मुख्यमंत्री सहायता निधि का सिक्स फ्लोर पे बड़ा एक ऑफिस था जिसके अंदर हर एमएलए अपने क्षेत्र के गरीब लोगों के ऑपरेशन करते थे। तो मैं एमएलए के नाते मेरे क्षेत्र में महीने के 25 लाख रुपए के गरीबों के ऑपरेशन में करता था। किसको दो लाख, किसी को तीन लाख, किसी को एक लाख, किसी को पाँच लाख, पर कोई भी गरीब है और उसको इलाज करना है तो मुख्यमंत्री सहायता निधि से हम उसको पैसा देते थे और उससे उसका इलाज होता था। वो कक्ष मुख्यमंत्री Uddhav Thackeray बनने के बाद उन्होंने बंद कर दिया। आज महाराष्ट्र के अंदर कोई डेवलपमेंट हो नहीं रहा, सब कोई रास्ता हो नहीं रहा, कोई डैम का काम शुरू नहीं है, कोई बिल्डिंग का काम शुरू नहीं है, कोई ऐसा जो एयरपोर्ट के काम हमने शुरू किए थे वो पेंडिंग है, डेवलपमेंट के जो बड़े बड़े जो काम है वो बंद है।
रवि जी, मुझे बहुत खुशी है कि आप ये बहुत ज़रूरी विषय उठा रहे हैं। हमने सोशल मीडिया पे जब इन्फॉर्म किया अपने व्यूअर्स को कि हम Navneet Rana और Ravi Rana का इंटरव्यू करने जा रहे हैं तो बहुत सवाल आए। उसमें से जो सबसे कॉमन सवाल थे वो दरअसल यही थे कि अमरावती की और महाराष्ट्र की तो बहुत सारी समस्याएं हैं, तो फिर विधायक सांसद दंपत्ति को सबसे बड़ा मसला Hanuman Chalisa का क्यों लग रहा है?
सर मैं आपको बताती हूँ, समस्या Hanuman Chalisa इम्पॉर्टेंट करके नहीं, महाराष्ट्र में जो समस्या आई है, हमारा ये सिर्फ रिक्वेस्ट थी मुख्यमंत्री से, संकट मोचन को हम सब कब याद करते हैं? जब हमारे पे संकट आता है। तो हमने यही बोला कि हनुमान जयंती के दिन हमारे मुख्यमंत्री जो संकट हमारे महाराष्ट्र पे आए उसके लिए Hanuman Chalisa का पाठन करें।
हम्म।
बहुत चिल्ला के बोलते हैं मंच पे कि भाई मैं हिंदू हूँ, मैं हिंदू सम्राट का बेटा हूँ। तो मुझे लगता है हमने सिर्फ यही आग्रह किया था, उनके माध्यम से जो संकट मेरे महाराष्ट्र में आए, लोड शेडिंग है, बेरोजगारी है, लोगों को आ, काम नहीं मिलते हैं, जॉबलेस हो गए हैं, किसान आ, रोज मर रहे हैं, एसटी वर्कर मर रहे हैं और किसान मजदूर जो हैं उनकी हालत ख़राब है। तो ये सबको देखते हुए संकट मोचन को आपने याद करना चाहिए और संकट जल्द से जल्द मेरे महाराष्ट्र से ये दूर होना चाहिए।
हम्म।
अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो हम आपके घर के बाहर आके पढ़ेंगे और संकट दूर हो, इसकी प्रार्थना हम संकट मोचन से करेंगे। दिस वॉज द लाइन हमने जो ली थी, हमने जो कहा थी, उन्होंने हम
हनुमान जयंती के दो दिन पहले हमने यही कहा था कि आने वाले दो दिन में हनुमान जयंती है, आप आपके घर पे Hanuman Chalisa पढ़ो जिससे संकट मुक्त होंगे और आपको एक शक्ति मिलेगी।
यह हमारा विश्वास है।
शिवसेना समर्थक पूछ रहे हैं कि इनको क्या अधिकार है कि ये हमारे सुप्रीम लीडर और प्रदेश के मुख्यमंत्री को निर्देश दें कि वो क्या करें।
मेरा मेरा वही बोलना है, हनुमान जयंती के दिन वहीं पे मातोश्री के बाहर शिव सैनिक उद्धव ठाकरे जी के आदेश से हमारा विरोध करते हैं हनुमान जयंती के दिन, और हम जाके Hanuman Chalisa पढ़ते हैं और मुझे वहाँ धमकाया जाता है अनिल परब के माध्यम से, संजय राउत के माध्यम से और बाकी उनके नेताओं की तरफ से कि आप मुंबई में पैर रख के देखो।
अच्छा, ये संजय राउत ने बोला, आपको बोला कि आपको?
अनिल परब, संजय राउत, उनके खुले स्टेटमेंट है
अनिल अनिल परब कि वहाँ की
अच्छा, बयानों के जरिए
सर,
लड़की
बोला।
बयानों के जरिए। और मैं तो मुंबई की बेटी हूँ सर,
वहाँ जन्म
हम्म। अच्छा, एक बात बताइए मुझे, संजय राउत ने आपके हिसाब से बयान के जरिए आपको धमकाया।
अगर वो मुंबई कर रहे हैं। हाँ
अभी पिछले दिनों आप लोग लेह में साथ थे, तस्वीरें आई, भोजन करते हुए, बतियाते हुए।
Hanuman Chalisa का मैं आपको एक
मैं आऊंगा सर, चूंकि वो संदर्भ वही है पूरा, आप हर विषय पे आप पूरा बोलेंगे।
हाँ हाँ बिल्कुल बोलो।
तो आपने संजय राउत से पूछा नहीं जब आप लोग एक ही संसदीय समिति में लेह में थे कि भाई आप मुझे धमका क्यों रहे थे, पूछा आपने?
सर, मैं आपको पहले तो ये बताऊंगी, सभी न्यूज़ में बहुत चला कि हम दोनों विरोधी जो अभी तक एक दूसरे के ऊपर बहुत ज़्यादा शब्दों से वार कर रहे हैं या बहुत ज़्यादा, सर अत्याचार तो मुझ पे हुआ है, इन पे हुआ है, हम जेल में गए, हम लॉकअप में गए, हमने हेल्थ इश्यूज़ अपने फेस किए, हमारे ऊपर अत्याचार हुए, गाली हमें दी गई, हमें मारने की धमकी दी गई, हमारे छोटे छोटे बच्चे जिस घर में, उस घर में पथराव किए गए, बुजुर्ग माता पिता हैं, तो अत्याचार तो हम पे हुआ।
ये खार वाले घर की बात कर रहे हैं आप?
खार वाले घर में बॉटल फेंकी गई, अमरावती के घर में पथराव किए गए, बॉटल फेंकी गई, जिस घर में छोटे बच्चे से लेके बुजुर्ग माता पिता रहते हैं। अत्याचार तो मुझ पे हुआ जब वो लेह में ऐसे कमेटी के स्टडी दौरे पे आए वहाँ पर। सी, मैं बहुत प्रोफेशनल हूँ सर, जिस प्रोफेशनल में आके जिस लोगों की सेवा करने के लिए जिस क्षेत्र में मैं आई हूँ, अगर उसी से मैंने बेईमानी कर ली तो मैं लोगों को क्या न्याय दे पाऊंगी सर।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर मैं स्टडी दौरे पे जाती हूँ और अगर वहाँ पे संजय राउत जी आते हैं तो मैं उनको देख के भाग जाऊँ या वो मुझे देख के भाग जाए, ये मेरे सर ये प्रश्न ही नहीं है।
हम्म। नहीं, ये तो प्रश्न ही नहीं है। आप दोनों इस देश के सांसद हैं, संसदीय समिति में थे।
Yes, hundred percent and we have to keep that. और हमें वो गरिमा रखनी।
नहीं, दर्शकों की उत्सुकता यह है कि उस दौरान राजनीतिक अदावत पे आपकी बात हुई?
मैं मैं आपको बताती हूँ सर, एक स्कूल में हमारी जब one to one question answer बच्चों के साथ हुए, बच्चे इन सेंस 18, 19, 20 प्लस के बच्चे थे, तो उसमें से एक लड़की खड़े होकर बोलती है domination of women and domination from men's.
जी जी।
जब ये क्वेश्चन रेज होता है तब मैंने उनको कहा, देश में मैं भी इंडिपेंडेंट चुन के आई हूँ, तो ऐसा नहीं कि सभी पुरुष डोमिनेट करते हैं, पर हाँ हम डोमिनेशन वर्ल्ड में फीमेल आज भी हैं, उसमें कोई भी डाउट नहीं है। अगर प्रूफ चाहिए तो सादा सा उदाहरण है, अब मैं चौदह दिन जेल भुगत के आई हूँ, तेरह दिन, और मुझे जेल में डालने वाले सामने बैठे, इन्हें पूछिए इन्होंने क्यों डाला मुझे।
हम्म।
क्योंकि एक महिला का वर्चस्व और एक महिला की लड़ाई पुरुष के सामने लड़ते हुए पुरुष नहीं देख पाया करके उन्होंने एक महिला को और एक एमपी एमएलए को जेल में चौदह दिन डाला। मैंने इनके पूछिए इन्होंने क्यों डाला।
क्या कहा संजय राउत ने?
उनके पास कोई आंसर नहीं था सर, उनके पास कोई जवाब नहीं था उसका। Hanuman Chalisa के ऊपर सेडिशन लगता है, Hanuman Chalisa के ऊपर हेट्रेड निर्माण होती है। सर आप भी बिलीव करते हैं, अगर कोई चीज़ में आप बिलीव करते हो और मैं भी बिलीव करती हूँ, अगर मैं बोलती हूँ मैं आपके घर के सामने, मैंने कभी नहीं कहा कि उनके मुख्यमंत्री के आवास के अंदर, मुख्यमंत्री का आवास तो वर्षा बंगलो बंगला है, मातोश्री तो उनका प्राइवेट लैंड है सर, वो मुख्यमंत्री का आवाज़ नहीं, मुख्यमंत्री का आवाज़ वर्षा है।
हम्म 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 हम्म
उनके घर के सामने आके मैंने Hanuman Chalisa करूंगी, उसके लिए हेट्रेड कैसी लगेगी सर?
हम्म
और मेरा सवाल है, राज्य में पहले मुख्यमंत्री उद्धव जी ठाकरे जो राज्य के मुख्यमंत्री है, जहां मुंबई पहुंचने के बाद हमारे को 149 की नोटिस दी जाती है, डीसीपी खुद आके दे देके जाता है घर पे, हमको डिटेन किया जाता है,
हमने उसका पालन किया,
हम्म
पुलिस का बंदोबस्त 50, 100, 200 पुलिस हमारे घर के नीचे रखे जाते हैं।
हम्म
उसके बाद उद्धव ठाकरे जी को अपने शिवसैनिकों को रास्ते पर उतारने की क्या जरूरत थी?
हम्म
शिवसैनिक मातोश्री पे और हमारे घर पे हमला करते हैं, मातोश्री पे जाके नारे देते हैं, हमारे घर पे आके नारे देते हैं, हमारे घर पे घुसने की कोशिश करते हैं, हमको मारने की धमकियां देते हैं, हमारे अमरावती के घर में जाते हैं, वहाँ धमकियां देते हैं, पुलिस उनको सपोर्ट करती है राज्य की। तो मुझे राज्य के मुख्यमंत्री से ये सवाल है, तुमको राज्य के पुलिस पे विश्वास नहीं है क्या?
हम्म
पुलिस के कायदा व्यवस्था पे विश्वास नहीं है क्या कि तुमको प्रोटेक्ट के लिए शिवसैनिक उतारना पड़ता है? अगर शिवसैनिक आपने उतारा और पुलिस को धक्का बुक्की की, वहाँ बैरिकेड तोड़े, हमारे घर पे हमला किया, ये कायदा सुव्यवस्था तोड़ने का काम किसने किया? राज्य के मुख्यमंत्री ने किया।
मुख्यमंत्री ने किया,
हम तो दो ही लोग आए थे, हम दो लोग शांतिपूर्वक श्रद्धा से अगर Hanuman Chalisa पढ़ रहे हैं, उसके बिना पढ़े हमको घर में डिटेन किया जाता है।
घर से निकलते भी नहीं।
घर में डिटेन करने के बाद तुमको रास्ते पे शिवसैनिकों को क्यों उतारना पड़ा? ये सबसे पहला राज्य की, देश की जनता उसको पूछ रही है।
हम्म
पहली बार जब राज्य के मुख्यमंत्री होने के बाद वहाँ कायदा सुव्यवस्था संभालने के लिए पुलिस है और पुलिस को आदेश दिए मुख्यमंत्री ने कि उनको डिटेन करो, उनको रोको, हम घर में ही थे।
हम्म
उसके बाद हमारे घर पे हमला करना, पत्थर मारना, गाली गलौज देना, हमको मारने की धमकी देना, ये पॉलिटिक्स रास्ते में लाने की ज़रूरत मुख्यमंत्री की है क्या? तो कायदे सुव्यवस्था तोड़ने का काम, पूरी तरह से संविधान की हत्या करने का काम मुख्यमंत्री ने किया राज्य के, वो सिर्फ द्वेष और अहंकार।
अच्छा विधायक जी, मुझे बताया गया कि आपका और शिवसेना का बड़ा पुराना रिश्ता है। सिर्फ इतना पुराना नहीं जिसमें बकौल सांसद जी उन्हें धमकाया गया। बताया पुराने पत्रकारों ने, खबर नवीसों ने कि जब आप पहली मर्तबा विधायकी का चुनाव लड़ते हैं तो आपके अमरावती के सबसे अच्छे दोस्त पूर्व सांसद आनंद राव अडसुल आपकी मदद करते हैं शिवसेना की तरफ से एक डमी कैंडिडेट खड़ा करके। सत्य है इस आरोप में?
ये देखिए, ऐसा है, मैं पॉलिटिक्स इलेक्शन के वक्त ही करता हूँ, उसके बाद कोई भी पार्टी का रहे, वो शिवसेना रहे, बीजेपी रहे, कांग्रेस रहे, एनसीपी है, हर पार्टी का मैं काम करता हूँ। और मुझे लगता है मैं इंडिपेंडेंट हूँ, जनता के काम करने के लिए मैं एमएलए बना हूँ।
और मुझे सबसे ज़्यादा प्राथमिकता रहना चाहिए जनता के काम और जनता का विकास और जनता के ऊपर जो अन्याय हो रहा है उसको न्याय देने का काम। उसके बाद अगर कोई भी पार्टी का आदमी अगर मेरे पास आता है, कोई भी व्यक्ति मेरे पास काम लेके आता है इलेक्शन के बाद, तो मैं वो द्वेष वाली राजनीति भूल जाता हूँ और हर किसी का काम उस पद पे बैठ के करता हूँ।
शायद मैं अपना सवाल स्पष्ट नहीं कर पाया, मेरा सवाल सर कुछ और था।
तो तो मुझे लगता है जो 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 लोग बोल रहे हैं कि शिवसेना के आनंदराव अडसुल ने डमी कैंडिडेट दिया, मैंने उस टाइम पहली बार अगर किसी को गिराया है वो एनसीपी का कैंडिडेट था, एनसीपी कांग्रेस के युति में एमएलए था, उसको मैंने हराया।
हम्म।
शिवसेना का कैंडिडेट भी खड़ा रहता था बीजेपी शिवसेना के युति में, उसको भी हराया। पर मैंने रूलिंग एमएलए जो है वो एनसीपी कांग्रेस का था, उसको हराया। और सेकंड नंबर पे हाँ सुलभा खोड़के थी, और उसके बाद संजय बंट थे शिवसेना भाजपा के युति के उम्मीदवार।
सुलभा खोड़के थी।
और एक बार नहीं, मैंने इन लोगों को तीन तीन बार हराया और तीन तीन बार में
मूल प्रश्न अभी भी वही है विधायक जी कि क्या आनंदराव अडसुल ने 2009 के चुनाव में शिवसेना से ऐसा कैंडिडेट दिया जिससे आपको चुनाव में मदद मिली? अंदर खाने आप लोगों की कोई समझदारी थी?
देखिए ऐसा है, अभी जब आनंदराव अडसुल पहली बार अमरावती आए थे, बड़ा उनका नाम था कि एक सीनियर सांसद अमरावती से लड़ रहे हैं, और अमरावती से लड़ने के बाद मुझे लगा कि इतना सीनियर सांसद अमरावती से मैं लड़ेगा तो अमरावती का डेवलपमेंट होगा।
हम्म।
तो जब मेरे घर पे वो आए कि मैं लड़ने वाला हूँ, मैं तो कोई पार्टी में नहीं था, तो मुझे लगा एक अच्छा व्यक्ति है, इसको मदद करना चाहिए। तो मैंने सांसद जब खड़े थे तब उनको मदद किया। मदद करने के बाद मैंने देखा कि नाम बड़ा है पर दर्शन खोटा है।
हम्म।
यानी जो व्यक्ति चुन के आने के बाद छः छः महीने कॉन्स्टिट्यूटी में आता नहीं, लोगों से मिलता नहीं, लोगों से फ़ोन उठाता नहीं। जब मैंने उनका तरीका देखा कि पाँच साल उन्होंने लोगों को टंगा के रखा है, तो वहाँ पे मुझे लगा कि ये व्यक्ति सिर्फ नाम से बड़ा है पर ज़मीन में उतरने के लिए पूरा खोटा है, ज़मीन के लोगों काम नहीं कर सकता।
हम्म।
और उसी बीच छः महीने बाद मेरा इलेक्शन था, तो मैंने उनको मदद किया, उन्होंने भी कहीं ना कहीं मुझे मदद किया होगा। पर मुझे लगता है कि कोई डमी कैंडिडेट देना चाहिए या डमी कैंडिडेट खड़ा रहना चाहिए, ये ऐसा कोई काम मैं कभी करता नहीं, क्योंकि मेरे सामने जो एमएलए खड़ा था,
उसके लिए काम नहीं करते ऐसा विचार हमारे तो आता भी नहीं।
नहीं नहीं, ये तो आपके आने से पहले की घटना
मैं मैं वही
सर हम
है।
बता रहा हूँ,
हम अभी बारह साल से साथ में काम कर रहे हैं।
नहीं, ये उससे भी पहले की घटना है।
नहीं उससे पहले की बात है, नहीं मैं मैं बता
सर आप पहले इलेक्शन की बात कर रहे हैं, पर हम जो अभी बारह साल से काम कर रहे हैं वो दो इलेक्शन मैंने उनके बाद के भी देखे हैं, तो कभी ये विचार हमारी कभी आई नहीं।
तो डमी कैंडिडेट रहना चाहिए मेरा कभी स्वभाव नहीं रहता। मैं तो चाहता हूँ हर पार्टी के व्यक्ति ने खड़ा रहना चाहिए और जो अच्छा इंसान है, अच्छा काम करता है।
हम्म हम्म।
मैं इलेक्शन में हमेशा बोलता हूँ कि मेरे से अच्छा कोई उम्मीदवार है, मेरे से अच्छा कोई काम करने वाला व्यक्ति है, उसको चुन के दो।
हम्म हम्म।
मुझे ही चुन के देना जरूरी नहीं है।
मेरे को वोट देना जरूरी नहीं है। अगर आपको लगता है मेरे से अच्छा कोई व्यक्ति है जो जनता की समस्या सॉल्व कर सकता है, जनता के लिए काम कर सकता है, ये सोच के मैं इलेक्शन का प्रचार करता हूँ, पूरी सभा में कहता हूँ कि मुझे चुन के दो या मैं ही अच्छा हूँ, ये मैं कभी इलेक्शन में बोलता नहीं और ऐसा बोल के कभी वोट मांगता नहीं। मैं सबको सवाल करता हूँ, अगर मेरे से अच्छा कोई काम करने वाला है, मेरे से अच्छा आपको कोई न्याय दे सकता है, कोई भी पार्टी का रहे, अच्छा इंसान है, उसको वोट देना चाहिए। मैं हाथ जोड़ के ऐसी पब्लिक को इलेक्शन के टाइम भी विनती करता हूँ।
अच्छा।
इसलिए कोई डमी कैंडिडेट मेरे सामने आए या डमी कैंडिडेट आके वो मेरे सामने हारे, ये मेरी कोई अपेक्षा रहती नहीं। मैं तो हर व्यक्ति जो इलेक्शन में खड़ा रहता है, प्रचार के वक्त भी उसको गले मिलता हूँ, उसको जीत की शुभकामनाएं देता हूँ कि भाई तू मेरे सामने खड़ा है, तू जीतना चाहिए, मेरे को शुभ, तेरे को शुभकामनाएं दे रहा हूँ।
हम्म।
तो जीतना चाहिए तो उसने काम किया, पब्लिक के दिलों में रहेगा, पब्लिक के लिए लड़ेगा, पब्लिक के इसमें रहेगा तो चुन के आएगा।
अच्छा, ये बताइए फिर विधायक जी, आनंद राव अडसुल का जिक्र हुआ, उन्होंने एक शिकायत दे रखी है सांसद जी आपके खिलाफ जाति प्रमाण पत्र को लेकर। अमरावती की सीट सुरक्षित सीट है अनुसूचित जाति के लिए। आरोप है कि आप ओबीसी समुदाय से आती हैं, अनुसूचित जाति से नहीं आती हैं, और हाई कोर्ट ने भी इस आरोप को दुरुस्त माना है। अभी आप सुप्रीम कोर्ट में ये केस लड़ रही हैं, उसमें भी एक पिटिशनर आनंद राव अडसुल थे और भी कई लोगों ने शिकायत दे रखी थी। इस पर क्या पक्ष है आपका?
सर मैं आपको एक बात बताती हूँ, जो कमेटी को सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन गाइडलाइन से जो डिस्ट्रिक्ट में काम करती है, वो कमेटी ने मुझे दो बार पहले सर्टिफिकेट दिया, उसके बाद हाई कोर्ट गए, हाई कोर्ट ने रीबैक किया, रीबैक करने के बाद 2017 में फिर वैलिडिटी दी उसी महाराष्ट्र में जब वो सांसद थे तब मिली।
हम्म,
और उसके बाद फिर कोर्ट में, हाई कोर्ट में उन्होंने जो भी किया, उसके बाद मैंने आ, उसके बाद
क्या उनकी
उनकी सरकार भी थी महाराष्ट्र में।
और
आप ये कह रहे हैं कि बॉम्बे हाई कोर्ट सरकार के निर्देश के हिसाब से फैसला देता है?
नहीं नहीं, हाई कोर्ट की बात नहीं, मैं कमेटी की बात कर रहा।
नहीं, मैं तो हाई कोर्ट के
नहीं नहीं नहीं,
नहीं नहीं, मैं
फैसले पर टिप्पणी।
मैं आपको बता रहा, मैं आपको बता रहा।
आपको वही बता रही हूँ सर, मैं आपको वही बता रही हूँ कि कोर्ट ने जो निर्णय दिया उसे मैंने चैलेंज किया, बिकॉज जब एक कमेटी जो सुप्रीम कोर्ट के गाइडलाइन से आपको तीन बार ये बताती है कि आप ये है, ऐसे ऐसे हैं, ये वैलिडिटी आपकी तीन बार देती हैं आपको, और उसी को फिर मैंने जो हाई कोर्ट ने निर्णय दिया उसको चैलेंज मैंने सुप्रीम कोर्ट में किया।
हम्म।
और अभी सुप्रीम कोर्ट का जब भी निर्णय आएगा उसका भी स्वागत हम करने हैं। हाई कोर्ट ने अपनी रिजल्ट दे के उसी को चैलेंज किया गया सर, एक कोर्ट दूसरे कोर्ट को, दूसरा कोर्ट तीसरे कोर्ट को चैलेंज कर सकता है। तो जब भी रिजल्ट आएगा उस पर हम चर्चा करेंगे।
अच्छा मुझे बताइए, जो एमपी पाँच साल पूरा 2014 में Navneet Rana इलेक्शन लड़े, उस टाइम पे इलेक्शन लड़े, तब वहाँ पे सरकार थी, शिवसेना की सरकार थी, मतलब शिवसेना का एमपी था आनंदराव अडसूळ।
हार गई थी मैं, पराभव हुआ है मेरा,
फिर 2014 के पहले 2013 से उन्होंने Navneet Rana की कंप्लेंट किया। उनको मालूम पड़ गया था एक साल पहले कि Navneet Rana इस क्षेत्र से लड़ने वाली है। उसके बाद कंप्लेंट करने के बाद हर डिस्ट्रिक्ट के अंदर कास्ट स्क्रूटनी कमेटी जो रहती है वो सबसे पहले जांच करती है कि इनके पास 1950 के पहले के दस्तावेज पुरावे कौन कौन से हैं, उसके आधार पे वो वैलिडिटी और कास्ट सर्टिफिकेट देती है।
ये पुरावे हैं,
जब कास्ट सर्टिफिकेट देने के बाद, वैलिडिटी देने के बाद 2014 का चुनाव Navneet Rana लड़ती है, थोड़े वोट से हार जाती है।
हम्म।
उसके बाद 2019 का चुनाव लड़ती है। 2019 को चुनाव लड़ते लड़ते पूरा 2013 से लेके 19 तक आनंदराव अडसूळ हमारे खिलाफ लड़ते हैं कास्ट के लिए, वो हरदम 19 तक भी हार जाते हैं।
हम्म।
दोबारा हम 19 में फॉर्म भरते हैं, इलेक्शन चुन के आते हैं। उसके बाद वो कोर्ट में जाते हैं, कोर्ट से भी रिमांड होता है कास्ट स्क्रूटनी कमेटी को, हाईकोर्ट रिमांड करता है कि एक बार वापस इसकी जांच किया जाए। फिर कास्ट स्क्रूटनी कमेटी पूरी तरह से 3-4 महीने उसकी जांच करती है, विजिलेंस करती है, होम इंक्वायरी करती है, पूरी तरह से उसकी जांच करती है। उसके बाद हाई कोर्ट को लिख के देती है नहीं इनकी कास्ट बराबर है डॉक्यूमेंट के हिसाब से और पूर्वजों के जो पुरावे है उसके हिसाब से इनकी कास्ट बराबर है।
जो रोपड़ से कागज रिलीज किए गए थे।
तो उसके बाद हाई कोर्ट में दोबारा ये चैलेंज करते हैं और दोबारा चैलेंज करके आ, मैं कोई जुडिशरी पे आरोप नहीं करूँगा कि भाई ये जुडिशरी को मैनेज कर लिया है कि हम तो हम जो भी जुडिशरी से हमारे ऊपर ऑर्डर आता है हम कोर्ट का हमेशा रिस्पेक्ट ही करते हैं।
हम्म। हम्म।
तो उसको हाई कोर्ट से अचानक ऐसा ऑर्डर आ जाता है कि हमारे ऊपर पूरे एलिगेशन लगाए जाते हैं, हमारे विरोध में ऑर्डर बन ऑर्डर दी जाती है और तुरंत जब हम सुप्रीम कोर्ट जाते हैं तो सुप्रीम कोर्ट से हमको बहुत बड़ा दिलासा मिलता है, स्टे मिलता है।
हम्म।
तो मुझे लगता है कोर्ट की प्रक्रिया है, जो आदमी दस बार हार चुका है और एक बार हाई कोर्ट में जीत चुका है, मतलब जीता नहीं है, उसके ऊपर भी कोई कोर्ट है, उसने हमको न्याय दिया है, स्टे दिया है।
हम्म। हम्म।
ये लड़ाई जुडिशियल है, वो चलते रहेंगी, पर लोगों के बीच जो काम करेगा वही चुन के आएगा,
हम्म।
वो चुन के आएगा।
वही लोगों को न्याय देगा, वही लोगों के लिए लड़ाई लड़ाएंगे।
सर मैं आपको एक सादा सा उदाहरण बताती हूँ सर।
जी मैम।
जब भी 2011 में मेरी शादी हुई, 2014 में इलेक्शन लड़ी, आ, मुझे मराठी बिल्कुल नहीं आती थी। लोगों के बीच में रहकर काम किया, काम करके स्ट्रगल की, स्ट्रगल करके मराठी पे अपनी कमान निर्माण की, लड़ी, लड़के पराभव हुआ, फिर खड़ी हुई, फिर मेहनत किया। Sir I used to work 14 hours a day, 14 घंटे किसको कहा जाता है सर?
अगर मेरे ज़िले में बाईस सौ गांव हैं, हर गांव में तीन तीन चार चार बार जाके गांव को विजिट देकर प्रॉब्लम के लिए लड़ी, महिलाओं के साथ खड़ी रही, विद्यार्थियों के साथ खड़ी रही। जो व्यक्ति मेरे पास आया उसकी, क्योंकि मेरे पीछे एक एमएलए की ऐसी बैकिंग थी कि जो भी सरकारी काम अगर उनके आते थे तो उनके लिए मैं पूरी फॉलोअप करके उनके लिए काम करती थी ट्वेंटी फोर सेवन। मैं लोगों के आपके साथ बात करते हैं, I am getting goose bump, क्योंकि खून का पानी करना मतलब किसको कहते हैं वो मैंने मेरी ज़िंदगी में किया है।
बाईस सौ गाँव में।
बाईस सौ गांव अगर कोई व्यक्ति जाता है, वहाँ का बच्चा भी आपको पहचानता है कि ये Navneet Rana है। तो मुझे लगता है मेरी मेहनत का क्रेडिट मोदी जी के सुनामी में भी लोगों ने मुझे अपक्ष चुन के दिया है।
हम्म।
लड़ना है तो मैदान में लड़िए, लड़ना है तो मेहनत करके लड़िए, लोगों के हित में लड़िए।
हम्म।
मैं यही सीखी हूँ सर।
अच्छा, एक चीज़ बताइए, 2014 में Navneet Rana जी आप एनसीपी से चुनाव लड़ती हैं, करेक्ट? फिर 2019 में आप एनसीपी के सपोर्ट से चुनाव लड़ती हैं निर्दलीय, तो ये पांच बरस में क्या हो गया? एनसीपी का सिंबल क्यों छोड़ दिया आपने?
नहीं नहीं, क्या है, हम शरद पवार जी का वो सम्मान करते हैं, हमारे यहाँ के ज्येष्ठ नेता है वो। उन्होंने हमको एनसीपी की जो टिकट दिया उस टाइम पे भी मैं उनको सपोर्ट मांगने गया था 2014 में, पर उन्होंने बहुत आग्रह किया कि नहीं आपको टिकट लेना ही पड़ेगा।
2014 में। हम्म।
तो फिर हमने उनका ही मान सम्मान और एक अच्छा नेता है तो हम लोग उनसे जुड़ गए। मैं तो कोई पार्टी आज तक ज्वाइन किया नहीं। पहली बार Navneet Rana ने 2014 में उनकी टिकट लिया। जब टिकट लेने के बाद मैंने देखा,
आप एनसीपी क्यों गए और किसी पार्टी से ट्राई नहीं किया?
नहीं हमको वो अच्छा लगते थे, आज भी अच्छे, हाँ अच्छे रिलेशन थे, अच्छे रिलेशन थे, अभी भी है, अभी भी है।
आपके शरद पवार से अच्छे ताल्लुक हैं थे मतलब अभी नहीं है तो सरकार में तो वो साझेदार है, उन्होंने मदद नहीं की आपकी?
नहीं ऐसा है, राजनीति में हर समय बदलते रहता।
हम्म।
आज शिवसेना भाजपा के भरोसे चुन के आई महाराष्ट्र में और जाके कांग्रेस और एनसीपी के साथ बैठ गई, जो बाला साहब ने अपने जीवन में पूरे जीवन तक कांग्रेस को गाली दिया।
हाँ, बैठी किसी और के साथ।
हम्म।
उन्होंने ये भी बोला था, मैंने एक स्पीच देखा उनका, जिस दिन मुझे कांग्रेस के दरवाजे जाना पड़ा उस दिन मैं शिवसेना बंद कर दूंगा।
हम्म।
ये बाला साहब के वाक्य है। पर आज उनके सुपुत्र मोदी जी का फोटो लगा के वोट मांगते हैं महाराष्ट्र के अंदर, और दोनों जगहों पे एमपी एमएलए बड़ी संख्या में उनके चुन के आते हैं, और उसी भाजपा के और देवेंद्र फडणवीस के पीठ में खंजीर खुपस के कांग्रेस की गोदी में जाके बैठते हैं।
चौदह और उन्नीस सर।
अगर बाला साहब भी है ऊपर तो वो भी रो रहे होंगे, किसके हाथ में मैंने पावर दिया। आज बाला साहब रहते थे तो कभी सिद्धांतों के साथ कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते थे, पर बाला साहब नहीं रहने के बाद Uddhav Thackeray ने जो कॉम्प्रोमाइज़ किया है, सिर्फ सत्ता की भूख और कुर्सी की भूख, इसके वजह से
और शरद पवार जिनके पास आप गए?
शरद पवार के पास मैं गया, मैंने उनको विनती की थी कि आप मुझे पाठिंबा दीजिए, पर उन्होंने बोला मुझे टिकट लेना पड़ेगा। हम उनके टिकट पे लड़े, पूरे ईमानदारी से लड़े, उन्होंने भी हमको अच्छा सपोर्ट किया एज ए नेता करके।
हम्म। हम्म।
पर मैंने जब देखा कि कांग्रेस एनसीपी की जो ग्राउंड बड़े जो नेता है, सेकंड थर्ड, अ, सेकंड थर्ड लाइन के जो नेता है वो पूरे अगेंस्ट में थे हमारे, हमारे अगेंस्ट काम कर रहे थे पूरे इलेक्शन में।
हम्म।
और जो वोट में
ऐसे कई लोगों को फिर एनसीपी से निकाला भी गया।
निकाला भी गया उनको, बड़े बड़े जो पुराने नेता है उनकी हकाल पट्टी की कर गई, सब कुछ हुआ।
क्या की गई? ये तो बड़ा दिलचस्प शब्द है।
उसको बोलते हैं हकाल पट्टी। हकाल पट्टी मतलब,
अकाल पट्टी की गई।
ये हमारे महाराष्ट्र की
हकाल पट्टी मतलब
हाँ।
लैंग्वेज है।
एक, एक जिस परिवार में जिस एनसीपी का एक पुराना नेता था जो शरद पवार जी के नज़दीक का था, पर जिसने हमारी सभा में शरद पवार को काले झंडे दिखाए, उसके ऊपर पवार साहब गुस्सा हुए और बार बार बोलने के बाद भी वो शिवसेना का काम कर रहा था, क्योंकि संजय खोड़के की बात कर रहा, तो उसके वजह से उन्होंने उनको
हम्म। संजय खोड़के की बात कर रहे हैं, नाम लेके बात करिए विधायक जी, The Lallantop पे सब खुली बात होती है।
उन्होंने उन्होंने मंच पे से ही उसकी हकाल पट्टी किया कि आज के बाद पार्टी से तुमको निकाला जाता है।
हम्म।
तब भी मुझे लगा कि नहीं, नेता मेरे साथ है पवार साहब, पर नीचे लेवल पे जो ग्राउंड लेवल पे जो एनसीपी के जो नेता थे वो हमारे खिलाफ काम कर रहे थे, कांग्रेस के लोग काम कर रहे थे। उसके बावजूद सिर्फ आनंदराव अडसूळ चालीस पचास हज़ार वोट से चुन के आए। वो इसलिए चुन के आए, मोदी जी उतरे वहाँ पे, मोदी जी सिर्फ वहाँ पे आधी घंटे के लिए आए थे।
हम्म।
सेना की एक ही सीट थी रवि जी की,
आधी घंटे में आधी घंटे में आधी घंटे में एक बीजेपी के वर्धा के एमपी के चुनाव के लिए आए थे, वहाँ पे जाके आनंदराव अडसूळ पूरे लेट गए कि मुझे आप नहीं आए तो मैं हार जाऊँगा। Uddhav Thackeray जी ने भी प्रेस्टीज किया कि आपको आधी घंटे के लिए तो भी अमरावती चलना पड़ता। तो मोदी जी जब अमरावती आए तो मैंने देखा मेरे आंखों से, मैं गाड़ी में बैठा था साइड में, कि 20 मिनट के अंदर डेढ़ से 2 लाख लोग इस तरह जमा हो गए मोदी जी के हेलीकॉप्टर उतरने के पहले कि मुझे
मैं बाजू में थी ग्राउंड के।
अच्छा, आप विरोधी की रैली को ऑब्जर्व कर रहे थे दूर से।
लगा,
हाँ, हम भी खड़े
हाँ
हम्म।
थे सर, मैं भी खड़ी थी।
तो मुझे मोदी जी जाने के बाद ये नारा हुआ अमरावती के अंदर कि अडसूळ मजबूरी है पर मोदी जरूरी है।
मोदी जी ज़रूरी है,
तो अडसूळ को गालियाँ दे दे के, शिवसेना को गाली दे दे के लोगों ने वोट किए सिर्फ मोदी जी को देख के।
लोगों ने वोट किया।
तो उस टाइम मुझे मालूम पड़ रहा कि अडसूळ मजबूरी है और मोदी जरूरी है, इस नारे से हम लोग हार गए।
हम्म।
तो उसके बाद मैंने बोला शरद पवार जी को हाथ जोड़ के कि मैं अभी टिकट नहीं लूँगा, मेरी छवि है इंडिपेंडेंट की, मैं लोगों के दिल में काम करता हूँ, लोग मेरे दिल में रहते हैं, लोगों के लिए मैं चार चार बार जेल में जाता हूँ, किसानों के लिए लड़ता हूँ, किसानों के लिए रास्ता आंदोलन करता हूँ, जेल में दस दस दिन रहता हूँ, गोर गरीबों के लिए आधे रात को मैं खड़ा रहता हूँ।
तो आपको लगता था एनसीपी में वो सब नहीं हो पाएगा।
तो मुझे लगता है कोई पार्टी का लेबल न लगाते हुए मुझे 19 में आपने सपोर्ट देना चाहिए।
हम्म।
उन्होंने मुझे सपोर्ट दिया और पब्लिक के भरोसे मैंने वो सीट निकाला।
हम्म। अच्छा, बस एक माइनर सा करेक्शन है। अडसुल एक लाख सैंतीस हज़ार वोट से चुनाव जीते थे 2014 का।
वही मतलब आधे ही पकड़ लो आप पचास साठ हज़ार,
हाँ।
हाँ, हम कभी भी आधा पकड़ते हैं।
हमने आधे ही पकड़ना पड़ता ना,
अच्छा,
हाँ, because
आधा ही चाहिए ना,
आधे को इधर ले आओ तो वो पूरा हो गया।
आधे इधर हो गया।
पूरा हो जाता।
अच्छा, फिर 2019 में आप एनसीपी और कांग्रेस के सपोर्ट से चुन के आए।
सपोर्ट से चुन के।
पर इस 2014 और 2019 के बीच में आपकी एक और पक्की वाली दोस्ती होती है, इसलिए जब आप 2019 में कांग्रेस एनसीपी के सपोर्ट से लड़ते हैं तो लोगों को थोड़ा अचरज भी होता है। देवेंद्र फडणवीस के साथ आपकी दोस्ती के बड़े चर्चे हैं महाराष्ट्र में, कैसे शुरू हुआ सिलसिला?
बिल्कुल। मुझे लगता है जिस विदर्भ का सुपुत्र मैं हूँ, जो विदर्भ के अंदर मैं पैदा हुआ, उसी विदर्भ का एक नेता देवेंद्र फडणवीस, जो मैंने उसका काम देखा, उनका जो ग्राउंड लेवल पे वो काम करते, ग्राउंड लेवल की समस्याओं को अच्छी तरह से समझते, क्योंकि मैंने कई सीएम देखे, विलासराव देशमुख साहब भी काम किया, सुशील कुमार शिंदे जी के साथ काम, अशोक चौहान जी के साथ काम किया, पृथ्वीराज चौहान जी के साथ काम किया, पर मैंने जो शैली देखा देवेंद्र फडणवीस जी में, वो सेम शैली शरद पवार साहब की है।
हम्म। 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 हम्म।
शरद पवार साहब का जो ग्राउंड लेवल पे काम चलता है, उसी नेचर पे, उसी विचार पे एक ग्राउंड में काम करने वाला विदर्भ का नेता अगर सीएम बनता है, सीएम बन चुका है और हमारे विदर्भ का है, ऐसा मजबूत नेता मैंने देखा जो देवेंद्र फडणवीस, और उसके साथ मैं जुड़ गया कि विदर्भ का विकास करना है तो देवेंद्र फडणवीस, देवेंद्र फडणवीस को सपोर्ट करना है और देवेंद्र फडणवीस के साथ काम करना है।
हम्म। हम्म। सीएम को सपोर्ट करना पड़ेगा,
ये एक विदर्भ के विकास के लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि हरदम क्या होता था, पश्चिम महाराष्ट्र मराठवाड़ा के सीएम बनते थे तो विदर्भ के ऊपर अन्याय होता था, पर आज महाराष्ट्र के बराबरी में विदर्भ को भी न्याय देने का काम देवेंद्र फडणवीस ने किया, इसलिए मैं पहले भी उनके साथ था, आज भी हूँ, आगे भी रहूँगा।
तो विदर्भ हमेशा पिछड़ा ही रह जाता था।
आगे भी रहेंगे।
करेक्ट।
अच्छा, कई लोग यही कह रहे हैं कि एक लंबे समय से देवेंद्र फडणवीस, चूँकि उनका ये कहना है और सत्य भी है कि गठबंधन था जिसके नाम पे जनादेश मिला, तो देवेंद्र फडणवीस लगातार उद्धव ठाकरे सरकार को घेरने की कोशिश कर रहे हैं और लोगों ने कहा कि वो ना फिर एक फुट बैकफुट पे आए, थोड़ा सा एक स्टेप पीछे लिया और अपने विधायक रवि राणा को आगे कर दिया कि अब तुम उद्धव ठाकरे को घेरो कुछ देर।
देखिए ऐसा है, जब कांग्रेस के नेता थे, कांग्रेस के पृथ्वीराज चौहान जब मुख्यमंत्री थे, अशोक चौहान थे, विलासराव देशमुख थे, उस टाइम भी मैं आंदोलन करता था।
हम्म, हम्म।
मैं उस टाइम भी किसानों के लिए जेल में दस दस दिन रहा, हॉस्पिटल में एडमिट रहा, कई किसान मेरे साथ अंदर रहे जेल में। उस टाइम भी मैं सीएम की गाड़ी, नई बात नहीं, मेरे को लगता है कि आज जो सीएम से मेरा संघर्ष हुआ है, मैंने मेरे लाइफ में राजकीय जीवन में पहला सीएम ऐसा देखा है कि जो खुद के परिवार के लिए जीता है, जो महाराष्ट्र को परिवार समझता नहीं है।
तो आप कह रहे हैं कोई नई बात नहीं है आपके लिए संघर्ष का। हम्म, हम्म,
उन्होंने एक स्लोगन दिया था,
हम्म,
माझा कुटुंब माझी जवाबदारी,
माझे कुटुंब माझी जवाबदारी।
हम्म,
माझे कुटुंब मतलब ठाकरे कुटुंब जो है वो उसकी जवाबदारी है, पर मुख्यमंत्री तो मुख्यमंत्री ने ये जिम्मेदारी समझना चाहिए, मैं अगर महाराष्ट्र का सीएम हूँ तो
मेरा परिवार मेरी जिम्मेदारी।
हम्म।
मेरा महाराष्ट्र मेरी जवाबदारी, वो भूल गए। और जो सीएम घर से बाहर दो दो साल निकलता नहीं, मंत्रालय जाता नहीं, जो सीएम कोई डिस्ट्रिक्ट में जाता नहीं, उन्होंने जब सत्ता आने के पहले कहा था हर जिले में जाके किसानों के बांध पे जाके मैं उनके आंसू पोंछूंगा।
हाँ, आपने बताया ये। हम्म।
किसान भी बह के चले गए, फसल भी बह के चले गई, ज़मीन भी बह के चले गई, किसान आत्महत्या कर रहे, पर कोई डिस्ट्रिक्ट में आज तक मुख्यमंत्री ने कदम नहीं रखा। इसके खिलाफ मेरी लड़ाई है और वो लड़ाई के लिए मैं उनके घर के बाहर Hanuman Chalisa पढ़ने गया था।
अच्छा सांसद जी, जो कि ये बातचीत आते आते 2019 के चुनाव तक आ गई, इतिहास बनाया आपने, निर्दलीय जीती कांग्रेस और एनसीपी के सपोर्ट से। बताया गया कि इस जीत में मेला घाट फैक्टर बड़ा महत्वपूर्ण था, तो हमने पूछा,
मेलघाट आदिवासी बहुल
मेलघाट,
हाँ मेल घाट होता क्या है कि आधी रिसर्च में चीज़ें दिखती हैं अंग्रेजी में, अब वो ए लग जाता है तो बड़ा उसमें कंफ्यूजन रहता है, राम या रामा योग की योगा वाला मेल घाट,
मेलघाट की बेटी है, मेल मेलघाट आदिवासी बहुल क्षेत्र
मेलघाट।
हाँ मेल घाट आ जाए।
है।
तो कहा गया कि वहाँ पे बढ़िया वोट मिला Navneet Rana को, एक तरफा वोट मिला।
सर मैं आपको बताना चाहूँ, हाँ हाँ हाँ।
पूरा सवाल में प्लीज़। ये भी कहा गया कि वोट इसलिए मिला क्योंकि रवि राणा के पास पैसा बहुत है, धन बली है, प्रॉपर्टी में खूब पैसा कमाया है, कोई टिकता नहीं है सामने, और खूब मदद करते हैं गरीबों की।
<laughs>
फिर यह भी कहा गया कि मदद 2000 की करते हैं, प्रचार 20,000 का करते हैं।
गरीबों की मदद।
और एक विरोधी ने तो यह भी कहा कि उनका तो साहब ये हाल है कि महिलाओं को वो कुकर बांट देते हैं, सीटी नहीं देते हैं। कहते हैं कि जब वोट दे दोगे जीत जाएंगे तब सीटी देंगे, फिर कुकर चलाना।
ऐसा ऐसा है,
बांटा आपने कुकर।
जी आराम से।
मैं आपको हर सवाल का जवाब दूंगा। देखिए, मैंने आज तक किसी को आश्वासन देके वोट नहीं मांगा।
हम्म।
मैं जिस दिन चुन के आता हूँ उस दिन से लेके इलेक्शन लगने के पाँच साल तक, उसी दिन तक मैं काम करता हूँ।
हम्म।
आज अगर जीता हूँ तो इलेक्शन आने वाला इलेक्शन तक रोज़ डेली मैं सुबह आठ बजे से लेके रात को एक बजे तक काम करता हूँ।
हम्म। हम्म।
मेरे यहाँ सुबह अगर आप देखेंगे, जैसी ओपीडी चलती डॉक्टर की, वैसी ओपीडी मेरे यहाँ आठ बजे से लेके ग्यारह बजे तक मेरे घर पे चलती है, जहाँ चार सौ पाँच सौ लोगों को मैं मिलता हूँ डेली।
हम्म। हम्म।
किसी की पढ़ाई का समस्या है, किसी की बीमारी है, किसी का गवर्नमेंट का काम रुका हुआ है, किसी की शादी का है, किसी की मैयत है, किसी का कुछ भी काम है दुख सुख का, उस काम के लिए रवि राणा के यहाँ ही लोग आते हैं, किसी नेता के यहाँ जाते नहीं है। और रही बात पैसे की, मैंने जब मुख्यमंत्री से मैं लड़ता हूँ राज्य के, तो उन्होंने सीआईडी से मेरी जांच कराई, ईएडब्ल्यू से जांच कराई, कई एजेंसी से मुख्यमंत्री ने मेरी जांच कराई, पर कहीं भी, हाँ, पर कहीं रवि राणा पकड़ में आए नहीं।
हम्म। कि कुछ पकड़ में आ जाए।
तो आखिरी में उन्होंने बीएमसी की नोटिस मुझे दे दिया, खार वाले घर की, जो बिल्डिंग भी मैंने बनाई नहीं, वो घर मैंने जैसा खरीदा बिल्डर से वैसा बाकी लोगों ने भी खरीदा।
हम्म। हाँ, खार वाले घर के लिए। हम्म। हम्म।
तो मुझे लगता है रवि राणा बहुत छोटा इंसान है, एक गरीब परिवार में पैदा हुआ, आज भी मेरे पिताजी आज के दस साल पहले तक साइकिल पे चलते थे, साइकिल साइकिल पे ही चलते थे।
हम्म। हाँ, आपके एक विरोधी ने ये बात कही भी हमसे।
आज भी मेरा घर देखेंगे तो आदिवासी बहुल भाग का जो विधायक होगा उससे भी छोटा घर है मेरा।
हम्म हम्म
आज भी हम लोग ऐसा रहते हैं कि जैसा कोई पार्टी कार्यालय है, ऐसे कार्यालय में हम घर में रहते हैं।
अच्छा,
तो मुझे लगता है विरोधियों का काम है आरोप करना। सिट्टी और कुकर की तो कभी बात ही नहीं थी हमारे यहाँ।
कभी बात ही नहीं आई, मैं तो पहली बार सुन रही हूँ,
तो मैंने
आप पहली बार सुन रहे हैं, चलिए
मैं पहली बार सुन रही
मैंने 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 टीवी चिन्ह था मेरा, और मैं हमेशा बोलता था कि पंजा का बटन सोनिया गांधी के पास है, धनुष बाण का बटन बाला साहब के साथ पास है, घड़ी का बटन शरद पवार के पास है और भाजपा का बटन मोदी जी के पास है और रवि राणा की टीवी का रिमोट रिमोट का बटन जनता के पास है।
मैं आगे नाम भी बता दूंगा। हाँ। हम्म हम्म
जनता के पास है।
हम्म
तो इसलिए कोई कुकर का सब्जेक्ट ही नहीं था।
अच्छा,
और रही बात हमारे, मेरे पास दूसरी बार जब मैंने लिया तो पाना लिया, दो बार टीवी पे दूसरी बार स्पैनर पे खड़ा रहा।
स्पैनर, वही स्पैनर लिया,
तो सभी वहाँ पे वहाँ पे एक स्लोगन चला,
आपका चुनाव निशान क्या था?
पाना।
पाना।
वहाँ पे एक स्लोगन चला मेरे इसमें कि सभी नटों का एक ही पाना रवि राणा।
अच्छा।
तो जब मेरे स्लोगन ही ये थे तो कुकर और सिट्टी का सवाल ही नहीं आता।
अच्छा जी, ये दो तीन विवादों में बड़ा जिक्र आता है आपका, आपके परिवार का। एक में आप जुड़ी हैं, एक में आप जुड़े हैं। आपके यहाँ तिवसा से विधायक हैं यशोमती ठाकुर, क्या अदावत है आपकी उनकी? कुछ ऐसा भी कहा गया कि मंच पर आपने कुछ अप्रिय टिप्पणी भी कर दी थी।
सर मैंने नहीं, उन्होंने की।
नहीं, उनकी टिप्पणियों पे भी आएंगे, उनकी तो बहुत लंबी लिस्ट है उन लोगों की।
सर आ, मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगी, मैं वो मेरे क्षेत्र की एक विधायक हैं, छः विधायक मेरे डिस्ट्रिक्ट में आते हैं, Lok Sabha क्षेत्र में आते हैं, उनमें से वो एक हैं।
जी, Lok Sabha में आते हैं। हम्म
जैसे रवि जी ने कहा है कि हम बहुत नॉर्मल परिवार को बिलोंग करते हैं, मैं मिलिट्री में मेरे फादर थे, ऐसी फैमिली से मैं आती हूँ। सेवेंथ स्टैंडर्ड से मैंने काम किया है, खुद मेहनत करके, पसीना निकाल के, खून का पानी करके मैं यहाँ तक पहुँची हूँ सर। उन लोगों को इसलिए शायद मैं डाइजेस्ट नहीं होती हूँ क्योंकि वहाँ की बहू हूँ और बहुत ही कम समय में Lok Sabha का चुनाव दो बार लड़ लेती हूँ, दूसरी बार जीत चुन के भी आ जाती हूँ। तो मुझे लगता है वो कहीं से मुझे नहीं रोक पाए, तो शायद उन्होंने मुझे हीरोइन कह दिया, उन्होंने मुझे कहा मेकअप कह दिया, मेरी साड़ी पे टिप्पणियाँ कर दी और छः महीने में ये हीरोइन है यहाँ से भाग जाएगी, मतलब बहुत सारी टिप्पणियाँ उन्होंने की, पर मेरी संस्कृति मेरे साथ है सर।
छः महीने में भाग जाएंगे।
तो मुझे लगता है ऐसे को रवि जी ऐसे
दूसरी बात दूसरी बात मैं दूसरी बात मैं कहूँगा, जब 2019 में चुनाव था,
ये फिर दर्शक जानते हैं क्या कहेंगे, मैं आपको रोक रहा हूँ कि सांसद जी बोल रही थी, आपने उन्हें बात पूरी नहीं करने दी, तो ये पूरा सब आपके खिलाफ जाएगा।
नहीं 19 में जो हमारे खिलाफ 19 में जो 19 में खिलाफ जो हमारे
सांसद जी को अपनी बात पूरी कर लेने
सर मैं आपको बताती हूँ
19 में
दीजिए।
सर,
अभी
खिलाफ जो हमारे
आ,
जो थोड़ी देर पहले वो लेह की बात कर रही थी, पुरुषों का डोमिनेंस और महिलाओं का डोमिनेंस, वही बात हो जाएगी।
हमारे साथ घूम रही थी, वोट दूसरे के लिए मांग रही थी, बता।
जी
सर मैं आपको बताती हूँ, आ, बहुत मुश्किल होता है जब आप पॉलिटिक्स में आते हैं तो आपको डोमिनेशन तो आ, हर जगह से डोमिनेशन मिलता है। आपको मराठी बोलने नहीं आती है। मेरा स्ट्रगल मराठी से लेकर नॉर्मल लोगों के क्षेत्र तक पहुंचने से लेकर, और मेहनत तो मैं पहले से ही करती आई हूँ, तो मेहनत तो मेरे रग रग में है और ईमानदारी मेरे साथ है। ये दो चीज़ मेरी ज़िंदगी में मैंने हमेशा मरने नहीं दी कभी।
हम्म।
और जब मैं 2014 में इलेक्शन लड़ी, 2019 में इलेक्शन लड़ी, जिनका आपने जिक्र किया, तिवसा विधानसभा के जो विधायक हैं, जो मैडम हैं, यस, उन्होंने मेरे साथ, सर हमारे यहाँ सब जगह सबका, मैं तो खुलेआम लेती हूँ सर, मेरी स्टाइल बहुत अलग है, जैसे The Lallantop में है वही स्टाइल से Navneet Rana है।
जी, यशोमती ठाकुर, बाल विकास मंत्री। अच्छा, आप लोग क्या विरोधियों का नाम नहीं लेते हैं क्या? जी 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 बोलिए। अच्छा, हाँ जी, अच्छा जी।
तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि मेरे साथ घूमते थे, मेरे साथ मीटिंगें करते थे, मंच पे मुझ मेरे साथ बैठते थे, क्योंकि उनका समर्थन था, उनकी पार्टी मेरे साथ थी, तो मेरे साथ सिर्फ पार्टी को दिखाने के लिए मेरे साथ बैठा जाता था।
हम्म। हम्म। हम्म।
पर जैसे मैं आपको बताती हूँ सर, मेरे सामने की बात है सर, मैं उठ के यहाँ से यहाँ जाती थी और मेरे पीछे इन्हें वोट नहीं करना है, इन्हें वोट करना है, ये तरीके से।
अंदर खाने क्या विरोध करते थे
और हम बड़े ईमानदार है, दुश्मनी है तो आमने सामने है, पीठ पीठ से नहीं खंजर खोपेंगे सर।
खुल के? हम्म,
और ईमानदारी तो हमारे रगों रगों में है, क्योंकि खानदानी राजकीय नहीं है, हम राजकारणी लोग नहीं हैं। बहुत कष्ट करके यहाँ से आए, कोई बाप का नाम नहीं है पीछे, कोई परदादा का नाम नहीं है, जो भी हैं सेल्फ मेड है सर, मेहनत पे बने हुए हैं।
सेल्फ मेड है। अच्छा, देखिए, ये सांसद जी की बात से तो बड़ी विनम्रता झलक रही है, पर आपके एक प्रतिद्वंदी हैं शिवसेना के जिलाध्यक्ष दिनेश बूब, वो कहते हैं कि ये तो बिल्कुल विनम्र नहीं, बहुत मार धरते हैं।
नहीं नहीं नहीं, क्या है, दिनेश बूब एक कार्यकर्ता है
मारपीट की थी आपने उनके साथ?
सर आपने एकदम उल्टा कहा।
शिवसेना के।
ये तो रवि जी, रवि जी एक मिनट, मैं बारह साल ग्यारह साल से इनके साथ हूँ और हमारी लव मैरिज है, तो मुझे बारह तेरह साल इनके साथ हो गया। अमरावती में एक भी व्यक्ति, एक भी महिला, एक भी साधारण व्यक्ति ये बोल दें कि रवि राणा में नम्रता नहीं है और ये शांत नहीं है, हम तो इन्हें शांति का गुरु मानते हैं सर, पहाड़ गिर भी जाएंगे।
अच्छा, ये वो आपके विरोधी इत्तेफाक नहीं रखते, हमने तो उनका वर्बेटम दोहराया है।
नहीं नहीं नहीं, विरोधी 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 का ऐसा था कि दिनेश बूब जो है एक शिवसेना कार्यकर्ता है और उनको मैंने एनसीपी की टिकट दिलाया था।
जी। हम्म।
जब लोकसभा Navneet Rana खड़े तो दरियापुर विधानसभा से उनको टिकट दिलाया था और टिकट देने के बाद उनको जो कुछ पार्टी की तरफ से फंडिंग आया था, जो मदद चाहिए थी वो भी दी थी।
विधानसभा में। सब दी थी उनको।
तो मैंने उनका
उनको आपने शिवसेना से टिकट दिलाया?
यस, एनसीपी से,
नहीं नहीं नहीं, मैंने एनसीपी से दिलाया,
एनसीपी से 19
एनसीपी
एनसीपी से दिलाया,
में।
उन्नीस में
हाँ उन्नीस में दिलाया था।
हाँ।
उनको जो मदद चाहिए एनसीपी ने पूरी ताकत से की थी। और मैं ऐसा हूँ कि किसी के साथ हूँ मतलब हूँ, किसी का विरोधक हूँ मतलब हूँ।
हम्म, हम्म।
तो वहाँ पे जिस तरह से उन्होंने हमारे इलेक्शन में एक महिला के ऊपर Navneet Rana सांसद तो ज़रूर बनी, पर उसके पहले एक महिला है, महिला के ऊपर जिस तरह से गलीच टिप्पणी उन्होंने किया था, अभद्र टिप्पणी किया, एक अशोभनीय, एक महिला को शोभनीय ऐसी बातें उन्होंने उनके खिलाफ की, और कई जगह उन्होंने वीडियो फेसबुक पे, इस पे, उस पे जो वायरल किए थे, जो शर्मनाक थे।
हम्म, अभद्र टिप्पणी,
और मुझे लगता है कोई भी महिला, Navneet Rana रहे, भारत की कोई भी महिला रहे, उस महिला के खिलाफ अगर कोई आदमी गलत तरीके की अगर वायरल करता है, अफवाह करता है, उसकी वीडियो बनाता है जॉइंट जॉइंट करके, तो मुझे लगता है दिनेश बुब नहीं, ऐसे कितने भी दिनेश बुब आएंगे उनको हर व्यक्ति ने मारना चाहिए।
हम्म,
क्योंकि जब हमारी माँ बहन घर में है और कोई अपने पड़ोसी का भी अगर महिला के बारे में गलत बात करता है तो उसको सबक सिखाना हर व्यक्ति का काम है। वो सबक मैंने उसको सिखाया,
मारा अभी आपने कहा ना मारना।
मारा नहीं, सबक सिखाया।
अच्छा, एक चीज़ बताइए नवनीत जी, हम लोग The Lallantop में भी जैसे एक जेंडर वर्टिकल है और नारी के नाम से, जिसमें यही पूरा फोकस रहता है कि महिलाओं को अलग अलग क्षेत्रों में किस तरह के संघर्ष का, डे टू डे में भी किस तरह के बायस का सामना करना पड़ता है, क्या उनके स्ट्रगल हैं। और आप फिर शो बिज से आती हैं, फिल्म इंडस्ट्री से आती हैं, एक्ट्रेस रही हैं आप। आपको लगता है कि ये इस तरीके के कुछ स्टीरियोटाइप बना दिए गए हैं कि अच्छा, जैसे आपने कहा कि वो विरोधी कहते थे ये तो हीरोइन है, भाग जाएगी, और इसकी वजह से आपका स्ट्रगल और बढ़ गया, या इसका एक पॉजिटिव साइड भी ये रहा कि चूंकि आप एक्ट्रेस थी, मशहूर थी, तो वोटर्स के बीच आपकी शुरुआती स्वीकार्यता, क्योंकि सभी राजनीतिक दलों में ये चीज़ देखी गई है कि फिल्म इंडस्ट्री से आने वाले लोगों को चुनाव लड़वाया जाता है और उनको एज भी मिलता है। धर्मेंद्र को भाजपा ने बीकानेर से चुनाव लड़वाया, गोविंदा को कांग्रेस ने मुंबई में चुनाव लड़वाया, तो इसकी भी एक स्वीकार्यता रहती है। आपका तजुर्बा कैसा रहा? और ख़ासतौर पे ये जो विरोधी, अभी भी मैंने देखा गूगल पे मैं चेक कर रहा था कि Navneet Rana के नाम के साथ क्या-क्या सर्च किया जाता है, तो आपकी पुरानी फिल्मों की तस्वीरें, उसमें सब तरह की ड्रेसेस के साथ तस्वीरें सर्च की जाती हैं, आपकी शादी की भी तस्वीरें खूब सर्च की जाती हैं, उस पर भी आएंगे। आपके किस तरह के स्ट्रगल रहे पॉलिटिक्स में सिनेमा की बैकग्राउंड की वजह से?
सर, जब मैं आई तो बहुत मिक्स मेजॉरिटी जो थी, आम लोगों का नज़रिया बहुत न्यूट्रल था या तो बहुत नेगेटिव था, या तो न्यूट्रल था या बहुत नेगेटिव था।
ओके।
रवि जी को फॉलो करने वाले बहुत पॉजिटिव थे, पर पॉलिटिशियंस जो थे वो टोटली नेगेटिव वेव बनाते थे, बिकॉज रवि जी की पॉलिटिकल लाइन देखकर उन्हें ये पता ज़रूर लग गया था कि ये व्यक्ति अगर इनके साथ जुड़ गई है तो ये आगे बहुत कहर लाएंगी।
हम्म। डबल जिद्दी, डबल जिद्दी पेयर हो गया है ऐसा कुछ?
हाँ, तो ये बोल सकते हैं आप।
<laughs>
पर मेरे साथ में मैं आपको एज ए फीमेल, जो भी लिसनर्स हैं आपके सर, एज ए वुमेन, बहुत सारे क्रिटिसिज्म होते हैं आपके लिए, बहुत सारे नेगेटिविटी आपके लिए बोली जाती है, आपके ड्रेसिंग सेंस से लेके, आपके हेयर स्टाइल से लेके, आपके एटीट्यूड से लेके, whether it is positive whether it is negative, सब चीज़ों पे डिस्कशन होती है।
जी जी। हम्म
जब आप कोई फंक्शन में जाते हो तो उनका the way they look at you वो बहुत अलग होता है, उससे ट्रांसफॉर्म करना।
हम्म। जज साहब बन जाते हैं सब लोग अपनी नज़र से जज करते रहते हैं।
हाँ, बहुत जजमेंट होती है सर, और बहुत जजमेंट मैंने बर्दाश्त की, पर मेरा टारगेट सीधा था कि मैंने लोगों की सेवा करनी है और लोगों के बीच में रहना है।
अच्छा ये बताइए बार बार जिक्र हो रहा है कैसे मुलाकात हुई आप लोगों की?
तो मैं बताता हूँ,
हम्म।
<laughs>
योग शिविर वाली कहानी सुनाएंगे, बताइए।
मैं बताता हूँ आपको कि मैं रामदेव जी से काफ़ी साल से जुड़ा था, जब एमएलए बना नहीं उसके पहले से जुड़ा था।
अच्छा।
मैंने 2008 में और उसके पहले भी दो साल पहले हम लोगों ने दो तीन शिविर बीकेसी के अंदर लिए थे।
अच्छा।
बीकेसी में शिविर लेने के बाद
ये एक मुंबई में जगह है, बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स, बीकेसी।
बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स मुंबई में, हाँ,
नहीं, महाराष्ट्र के बाहर के भी दर्शकों को बताना पड़ता है।
हाँ, पता लगना।
वर्षा का जिक्र आया था, वर्षा महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री के जो आधिकारिक बंगला है उसका नाम वर्षा है, और मातोश्री जो बाला साहब ठाकरे का आवास था उसका नाम मातोश्री है।
और मातोश्री वो था, यस। तो बीकेसी बांद्रा मुंबई में जब शिविर हुआ तब मुझे योग का योग शुरू से पसंद था, रामदेव जी का जो काम था योग का उसके साथ भी मैं जुड़ा था। और वहाँ पे Navneet Rana भी एज ए गेस्ट करके और योग के, हाँ एक्टिव थे फिल्म लाइन में,
आप तब एक्टिव थी फिल्म लाइन में?
हाँ हाँ, मैं बहुत छोटे उम्र से सर, सेवन से काम करती हूँ, सेवन स्टैंडर्ड में।
तो एक्टिव थी। तो वहाँ पे हम लोगों की मुलाकात हुई 2009 में, 9 में मुलाकात हुई।
विधायक हो गए तब आप?
नहीं, विधायक था मैं तब, विधायक था 2009 में। तब मेरी मेरी उनकी मुलाकात हुई। मुलाकात होने के बाद जब हमने एक में का मोबाइल शेयर किया, बात किया, थोड़ी बात आगे बढ़ी, तो हमने एक डेढ़ साल दो साल हमने एक में को समझ लिया, क्योंकि मेरा फील्ड एकदम अलग था, इनका फील्ड एकदम अलग था।
हम्म।
मैं ज़मीन का हीरो था, ये पर्दे की हीरोइन थी, तो वो पॉसिबल नहीं था कि एक पर्दे वाला व्यक्ति ज़मीन में कैसे कैसे उतरेगा, क्योंकि ज़मीन में काम करने वाला व्यक्ति क्लियरिटी नहीं नहीं नहीं, मैं मेरा नेचर, मेरा काम, मेरा फील्ड मैंने उनको पहले दो साल पूरा समझ लिया और मैंने फिर इनका भी फील्ड समझ लिया कि एक फिल्म में काम करने वाली अभिनेत्री सिर्फ फिल्म पूर्ण तो सीमित नहीं रहती है।
आहा। जी। हम्म। अच्छा, ये आपको क्लैरिटी थी कि शादी करेंगे तो इनको भी पॉलिटिक्स में लाना है?
तो मैंने देखा अंधेरी में ये अपाहिज बच्चों को मदद कर रही है, अंध विद्यालय में जा रही है, जो पैसे उनको मिलते थे उसमें से 25% पैसा ये गरीबों में मदद करती थी, गरीबों में श्रद्धा रखती थी।
हम्म
तो मैंने कहीं ना कहीं देखा कि हमारे इनके विचार जुड़ते। तो मैंने उनको ये कहा कि अगर शादी करना है तो आपको अमरावती रहना पड़ेगा, क्योंकि मेरा घर, मेरी पब्लिक, मेरा सब क्षेत्र अमरावती में है।
उसके बाद मैंने देखा कि शादी अगर करना है तो पहले आठ महीने इनको डाली कि हमारे यहाँ किसान लोग आत्महत्या कर रहे हैं। किसान लोग जब आत्महत्या कर रहे हैं और किसानों की बेटियों के लिए अगर शादी करना है तो कर्ज निकालना पड़ता है किसान को, और जब कर्ज फेर नहीं पाते तो आत्महत्या करते हैं। तो मैं वहाँ से विधायक हूँ। अगर मैंने सोचा था जब भी मैं शादी करूँगा वो सामूहिक विवाह के अंदर करूँगा, क्योंकि नवनीत का फिल्म इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ था, उसका एक अलग ये था।
हम्म।
तो हमने सोचा कि एक फाइव स्टार होटल में अगर शादी करते थे तो वो पैसे में हज़ार, दो हज़ार, पाँच हज़ार लोग आते थे।
हम्म।
तो हमने सोचा एक साल पहले डिसाइड किया कि हम सामूहिक विवाह के अंदर शादी करेंगे और सब किसानों के बेटा और बेटियों के साथ करेंगे जो गरीब लोग हैं। तो हमने एक दाड़ एक डेढ़ साल पहले से उसकी नोंदनी चालू कर दिया कि जो जो गरीब लोग हैं वो सामूहिक विवाह के अंदर नोंदो, उसी के अंदर हम शादी करेंगे। क्योंकि हमने कई बार ऐसे सुनते थे, कोई भी नेता आके भाषण देता था हमारे यहाँ या कोई राज्य में अलग जो देखते थे कि सब बोलते थे कि आप सामूहिक विवाह में शादी करना चाहिए, सामूहिक विवाह में शादी करेंगे तो गरीबों का भला होगा, आपके शादी के साथ कई गरीबों की शादियाँ हो जाएंगी, उसी खर्चे में सबकी सबका कार्य हो जाएगा। पर कोई नेता खुद की शादी गरीबों के साथ नहीं करता था या उनके बेटा बेटियों की भी शादी नहीं करता था, क्योंकि मुझे लगता है नेता की उम्र ज़्यादा रहती है तो शादी नहीं कर पाएंगे दोबारा, पर बच्चों की करना चाहिए।
हम्म।
पर नेता कभी भी सलाह देते हैं, खुद नहीं करते।
हम्म।
तो मैंने सोचा कि तीन हज़ार सात सौ बीस गरीबों की शादी मैंने कराया, उसके अंदर मैंने भी शादी किया और मुझे लगता है ऐतिहासिक देश में सबसे बड़ा विवाह था वो, जहाँ पे तीन से चार लाख लोग शादी में थे, छः सात किलोमीटर की बारात थी, कई वीआईपी भी आए थे, बड़े पैमाने में संत भी आए थे।
हम्म।
पर मुझे लगता है मेरे बाबा रामदेव जी ने मेरी शादी की मंत्र पढ़े, कई संत आए थे जिन्होंने मुझे आशीर्वाद दिया।
बाबा रामदेव भी आए थे। हम्म।
पर मुझे लगता है जो शादी सामूहिक विवाह के अंदर मेरी हुई, मुझे लगता है देश का सबसे बड़ा विवाह था कि जो गरीबों के साथ शादी की, कई किसानों के बेटा बेटियों की शादी मेरे साथ हुई।
हम्म।
और आज भी शादी होने के बाद मेरे बच्चे का नामकरण भी जो हुआ वो मैंने सामूहिक किया।
सामयिक किया।
अच्छा, क्या नाम रखा बच्चे का?
और उन रणवीर बेटा है मेरा और आरोही मेरी बेटी है।
हमारी, ऐसे बोलिए।
हमारी, मेरी मतलब हमारी, हमारी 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 मेरी मतलब हमारी बेटी है, माँ का है।
<laughs> क्या कर रहे हैं भाई साहब? <laughs> एकदम मेरे मेरे बच्चा पहले वहां सांसद जी थोड़ा सा
हमारे
तो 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 हमने हमने हमारे बेटा
ये ट्रेनिंग करवाइए विधायक जी की, ये गड़बड़ा रहे हैं कुछ जगहों पे।
विधायक लोगों में इतने मगन है, उन्हें बच्चों के एज भी पता नहीं होगी।
<laughs> नहीं नहीं एज पता है।
ऐसा है क्या? बताइए कितनी है?
बिल्कुल, मेरे बेटी की दस साल है, बेटे की पाँच साल है।
वो हंस रही है, वो क्या सही बताया?
अच्छा अच्छा, करेक्ट है, करेक्ट करेक्ट।
करेक्ट है।
पर ये इनको आपकी पत्नी को इतना संदेह क्यों हो रहा है कि आप बच्चों से क्या ये बिल्कुल वो नहीं रखते हैं?
पर मैं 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 आपके मैं नहीं, मैं आपके चैनल के माध्यम से ये बोलना चाहता हूँ कि कोई भी नेता जब भाषण देता है
हम्म। हम्म।
बिल्कुल
और लोगों को बोलता है ये करो, तो मुझे लगता है वो नेता ने खुद करना चाहिए।
तो पहले उसने खुद करना चाहिए,
सही बात,
वो पूरी तरह से उदाहरण जो है देश के अंदर मैंने दिया कि शादी करना है तो खुद के बेटा बेटियों की या खुद की शादी वो गरीबों के साथ करो, तभी सामूहिक विवाह की बात करो।
तभी वो उदाहरण जाएगा। बिल्कुल। हम्म।
ये मैं आपके चैनल के माध्यम से बोलना चाहता हूँ। और मैंने नामकरण भी किया, मेरा बेटा और बेटी की, हमारे दोनों के बेटा बेटी की, उसका सामूहिक किया।
<laughs> ना, क्विक लर्नर।
और जो खर्चा हमारे को आता है, एक आधा बर्थडे या नामकरण है,
प्राइवेट करने में
हम्म।
वो पैसे हमने गरीबों के बच्चों के नाम से फिक्स डिपॉजिट किए।
अच्छा, ये बताइए, राजनीति में इन्होंने तो पहले से तय कर रखा था, ये जब मिले भी और मुंबई की शब्दावली में कहें आप लोगों ने डेट करना शुरू किया या विधायक जी की शब्दावली में समझना शुरू किया, तो इनका तो क्लैरिटी थी।
फिक्स डिपॉजिट कर दिया।
आप फिल्म इंडस्ट्री में थी, तो आपके सामने ये ऊहापोह आया कि मैं फिल्म लाइन में रहूं या पॉलिटिक्स में जाऊं? फैसला इजी तो नहीं रहा होगा।
मेरे लिए मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि मैंने बहुत छोटे से ही उम्र में अपने करियर और काम करने की शुरुआत की।
हम्म।
मैंने एक ज़िंदगी में ज़रूर हमेशा से डिसाइडेड था कि अगर मैंने शादी करने का सोच लिया है तो मैं उसी तरीके से चलूँगी जो तरीके से मेरे हस्बैंड, फ्यूचर हस्बैंड और मेरा परिवार कहेगा।
हम्म, हम्म।
अदरवाइज़ मैं शादी नहीं करूँगी। मैं इंडिपेंडेंट हूँ, पर नहीं नहीं सर, मैं आपको बताती हूँ कि आजकल जो कई लड़कियों की थोड़ी सी सोच यहाँ वहाँ होती है, उनकी सोच होती है कि मैं इंडिपेंडेंट हूँ, मैं खुद से कमा सकती हूँ, मुझे किसी की ज़रूरत नहीं है।
हाँ, ये थोड़ा क्लियर कर दीजिए सर, थोड़ा। हाँ।
पर हमारे संस्कार हमें भूलने नहीं चाहिए।
हम्म, हम्म।
मैंने 12-13 साल इंडस्ट्री में काम किया, बहुत छोटी उम्र 23-24 साल में मैंने शादी कर ली सर। और आ, मैंने तभी डिसाइड किया जब मैं मेंटली इतनी स्ट्रांग हूँ कि जो भी मेरे लाइफ पार्टनर मुझे कहेंगे, we have to be mutually understand और उसी हिसाब से हमको लाइफ चलानी है।
हम्म।
मुझे स्टबन नहीं होना है कि मुझे यही करना है, मैं ऐसे ही करूँगी, मैं ऐसे नहीं करूँगी, नहीं। मैं इतनी मेच्योर और अपने तरीके से डिसीजन लेने वाली थी कि मैंने तभी डिसीजन लिया जब मैं कॉम्प्रोमाइज़ करने के लिए तैयार हूँ। और महिलाएं बोलती हैं कि जी बहुत करना पड़ता है, you have to compromise.
कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है।
आपका नेचर मेरे नेचर से मैच नहीं करेगा सर।
हम्म।
इवन मदर का बच्चों के साथ नेचर मैच नहीं करता है, फादर का बच्चों के साथ में नेचर नहीं मैच करता है। We have to compromise. Her family में आप देखेंगे या तो पेरेंट्स कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं बच्चों के नेचर के साथ, या तो बच्चे पेरेंट्स के नेचर के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं। दो अलग विचारधाराएं एक साथ जब रहती हैं उन्हें कॉम्प्रोमाइज़ करके रहना पड़ता है। और हमारी संस्कृति कहलाती है कि अगर लेडीज़ ने, लड़कियों ने और वुमेन ने अगर कॉम्प्रोमाइज़ किया तो वो परिवार बहुत अच्छे से संसार चलता है। आप हमें मारने के लिए नहीं बैठे, अगर पुरुष इसमें है कि पुरुष हमें मारता है या डोमिनेट करता है या हमें हमारी चीज़ों को अग्री नहीं करता है, तो शायद ये चीज़ें जो सोच रखती हैं वो थोड़ी सी गलत हैं। दोनों बाजू से बराबरी इक्वली चलना चाहिए और लेडीज़ ने थोड़ा सा अपनी संस्कृति लेवल पे रखनी चाहिए और अपने हस्बैंड को हस्बैंड जैसा रहना चाहिए। पुरुष ने कभी महिला बनना नहीं चाहिए और महिला ने पुरुष बनने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। ये मेरी ज़िंदगी में मैं अप्लीकेबल करती हूँ सर।
अच्छा चलिए, हम लोगों ने परिवार पे बात कर ली, आप लोग कैसे मिले, शादी पे बात कर ली। बार बार इन सब चीज़ों में जिक्र आ रहा था पैसे का कि इतना खर्चा हुआ उतना खर्चा हुआ। आपके एक बड़े पक्के दोस्त हैं आपके भी, Sanjay Raut, कह रहे हैं आपके पास जो पैसा आया है ना उसमें दाऊद का पैसा भी है।
अरे बाप रे।
जी, उन्होंने कहा कि दो दाऊद का जो साथी है यूसुफ लकड़ावाला, उसने आपको 80 लाख रुपया दिया था।
हम्म।
ये क्या है मामला?
नहीं क्या है, वो बोलने बोलने में घाई घाई में बोल जाते, पर उनको जल्दबाजी में बहुत कुछ बोल दिया था उन्होंने कि यूसुफ लकड़ावाला दाऊद का संबंध है।
हम्म, घाई घाई में मतलब जल्दबाजी में, हाँ। हाँ।
एक्चुअली वो इजाज़ लकड़ावाला है।
हम्म।
जब उनको पता चला कि यूसुफ लकड़ावाला दाऊद का आदमी है, मैंने बोल दिया, Ravi Rana के बाद 80 लाख रुपए की एंट्री है उनकी, तो उनको ये पता नहीं यूसुफ लकड़ावाला एक बिल्डर है बॉम्बे का, जो बिल्डर के फोटो Uddhav Thackeray के साथ भी है, शरद पवार के साथ भी
हम्म। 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 हम्म।
पवार के साथ भी है, पीएम साहब के साथ भी है।
है, उनके बेटे की शादी में Uddhav Thackeray भी जाते हैं, शरद पवार साहब भी जाते हैं। उसी वो बिल्डर है, उन्होंने कई बिल्डिंगें बनाई हैं बॉम्बे के अंदर, और उस बिल्डर से मैंने फ्लैट लिया।
क्योंकि वो एक बिल्डर है।
वैसे हज़ारों लोगों ने बॉम्बे में लिए होंगे जो परिवारों ने, पर बोलते बोलते वो आरोप करते हुए ये भूल गए कि दाऊद से जिनका संबंध था वो इजाज़ लकड़ावाला है, वो जेल में, ये यूसुफ लकड़ावाला नहीं है।
हम्म।
उसके बाद एक ही बार बोला उन्होंने, दूसरी बार ये नहीं बोला कि माफ़ी तो देखो क्या है,
तो उन्होंने माफ़ी मांगी इसके लिए, आपसे कुछ कहा कि भाई गलत बोल गया?
माफ़ी समझदार लोग मांगते हैं सर, जिनको समझ होती है माफ़ी की।
उनको माफ़ी जो है वो मांगते हैं जिससे गलती का एहसास होता है।
हम्म।
वो हमेशा मेरी मुल्की के एक टांग वाले लोग हैं कि मैं हमारी आवाज़ सुनो, अरे हमारी आवाज़ सुनो, ये बाला साहब के मुंह से अच्छा लगता था।
हम्म। हम्म।
वो एक खानदानी सच्चा और अच्छा हिंदुत्व का नारा लेके आगे बढ़ते थे, ये तो रोज़ हिंदुत्व की हत्या करते हैं। तो इन्होंने हमेशा माफ़ी मांगने के बजाय उसको इरिटेट करने का काम किया। तो मैं उनसे बार बार बोला कि आप मुझे कोई भी एजेंसी से मेरी जांच कराओ, कोई भी एजेंसी चेक कराओ कि मेरा दाऊद से संबंध है कि आपका दाऊद से संबंध है कि दाऊद का किस किस से संबंध है, वो सब जांच कराओ। पर उन्होंने उसके बाद एक वाक्य भी बोला नहीं।
एक शब्द भी नहीं बोला उस पर
ए डब्ल्यू के अंदर मैंने बोला कि ए डब्ल्यू के माध्यम से मेरी जांच कराओ, मुख्यमंत्री के अंडर में झूठा आरोप किया था उन्होंने।
हम्म। पर उन्होंने फिर एक चीज़ और बोली। हम्म। वो कहते हैं कि आप लोग बंटी बबली हो। अब बंटी बबली एक यशराज बैनर की फिल्म है, पता ही है, है ना, उसमें वो कॉन मैन होते हैं, कॉन मैन कॉन वुमेन, लूटते हैं लोगों को, ठगी करते हैं। ये बंटी बबली का प्लॉट है, इन केस किसी ने ना देखी हो। और मैं इसमें जो दूसरी फिल्म आई थी उसकी बात नहीं कर रहा, ओरिजिनल की। तो वो कह रहे हैं आप लोग बंटी बबली हो। और फिर उस रिमार्क के एवज में जो उन्होंने बताया कि Navneet Rana कह रही हैं कि उनको जब खार के थाने में रखा गया तो प्रताड़ित किया गया, पीने को पानी नहीं दिया गया।
सर। खार में नहीं, सांता क्रूज पुलिस में लॉकअप की बात है, लॉकअप की सर, इन्होंने यस hundred percent hundred percent sir मैं आपको बताती हूँ, पूरी रात मैं सर आपको बताती हूँ पूरा लॉकअप में
लॉकअप में लॉकअप में रखा गया तो आपको जाति सूचक शब्दों का इस्तेमाल, पानी नहीं दिया गया, वॉशरूम नहीं जाने दिया गया। फिर उन्होंने, मैं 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 आपका पूरा वर्जन सुनूंगा, मैं सवाल पूरा कर लूँ। मैं ये कह रहा हूँ कि उन्होंने कहा कि उन्होंने Navneet Rana ने ये सब इल्ज़ाम लगाए, कोर्ट में भी ये बात कही, सब कही, लेकिन सीसीटीवी रिलीज हुआ तो उसमें देखा कि पति पत्नी आराम से मेज़ कुर्सी बैठे हुए चाय पी रहे हैं।
सर वो घटना सर वो घटना है जब हमें अरेस्ट करके पुलिस स्टेशन लेके जाया जाता है और उस वक्त 153 ए लगता है जो it is a bailable offence.
तो आपका क्या पक्ष है? हम्म
हम लॉ मेकर हैं सर, हमें उतना तो पता है।
हम्म हम्म
हम पुलिस स्टेशन क्रिमिनल तो है नहीं, हर रोज़ पुलिस स्टेशन जाते हैं।
हम्म
तो जब हम पुलिस स्टेशन हमें लेके गया गया, फोर्सफुली लेके गए, सुबह से पूरा प्रोटेस्ट चालू था, डीएसपी घड़ी घड़ी घर में आ रहे थे, पंद्रह बीस पुलिस हमारे घर के बाहर थे, फोर्सफुली पूरा घटना क्रमांक हुआ, फिर वो लेके गए। लेके जाने के बाद उन्होंने कहा कि आपकी बेल की प्रोसीजर चालू है मैडम, और जब तक आपकी बेल प्रोसीजर होती है तब तक आप ये चाय पीजिए।
हम्म आप चाय पीजिए।
This was the line sir, उन्होंने जो बोली, और वो उस समय हमने वो चाय, कॉफ़ी चाय जो भी थी वो हमने ली। उसके बाद पौने बारह बजे, बारह बजे वो हमको सांताक्रूज पुलिस स्टेशन के लिए बोलते हैं कि यहाँ पे सेफ नहीं है तो हमें आपको सांताक्रूज पुलिस स्टेशन लेके जाना है और वहाँ पे आपको पीआई के कैबिन में हम बिठाएंगे और सुबह आपको कोर्ट में पेश करेंगे। हमने बोला ठीक है, हम इतने मैच्योर्ड हैं सर, हम लड़ाई कर रहे हैं, प्रोटेस्ट कर रहे हैं, तो हमें पता है कि यहाँ नहीं सेफ वहाँ रखेंगे। तो आई हम दोनों ने कहा कि ठीक है हम जाएंगे। लेके गए हमें, जाते बराबर उन्होंने लॉकअप में डाल दिया सर। उस रात में बारह साढ़े बारह के एक बजे के बीच का ये पूरा समय है सर। रात में उस समय से लेकर सुबह पौने पौने पाँच साढ़े पाँच बजे तक मैं ऐसी खड़ी थी सर लॉकअप के अंदर। ना ही मुझे मैट दिया गया, ना ही मुझे पानी दी गई, ना ही मुझे चटाई दी गया वहाँ पे। फिर सुबह पौने पाँच या पौने छः बजे कांस्टेबल को एक बोलते हैं ना इंसानियत कहीं ना कहीं दिखती है कि मैडम आप पूरी रात से खड़े हैं, आप बैठे भी नहीं। तब जाके वो काबोर्ड लेके आते हैं जिसके हम पुट्टों के वो बॉक्स नहीं बनाते हैं, वो और एक मैट लेके आती है, तब जाके मैं वहाँ पर बैठती हूँ सुबह साढ़े पाँच पौने छः बजे तक।
हम्म
एक महिला को, एक लोक प्रतिनिधि को, एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट को आप इस तरीके से बिहेव लॉकअप में करते हैं सर। उन्होंने खार पुलिस स्टेशन का रिलीज़ किया, हमने लॉकअप की फुटेज मांगी है सर।
बारह बजे की बात।
उसके बाद जब जेल लेके जाया जाता है, जेल में भी वो जिस तरीके से 27 तारीख को मुझे जेल के जो आ, सीनियर डॉक्टर है वो आके कहते हैं कि she is got a problem, और कांस्टेबल खुद मुझे सुबह शाम देखती है कि मैं कितनी पीड़ा में उस लॉकअप में, उस जेल में हूँ। जब वो कहते हैं, डॉक्टर चेकअप करते हैं, डॉक्टर लिख के देते हैं कि भाई इमीडिएटली इनको हॉस्पिटल लेके जाया जाए, इनका ये सीटी स्कैन और एक्सरे होना और she should get medical treatment. ये डॉक्टर के लेखी वर्ड्स हैं सर उस जेल में। उसके बाद भी मुझे चार तारीख तक जेल से बाहर नहीं लेके जाया गया। This was the treatment sir जो उनके अंडर में। जब मैंने उनको क्वेश्चन किया क्यों ऐसे ट्रीट कर रहे हैं, हमें ऊपर से आदेश है कि आपको कहीं मूव ऑन नहीं करना है हमको। उस दिन लेके जाया जाता जिस दिन टीवी में फ्लैश होता है कि Navneet Rana Ravi Rana की बेल हो गई है। उस दिन मेरे सर पे खड़े होते हैं कि आपको अभी जाना ही, बिकॉज मैंने उनको कहा था इसका जवाब तुम्हें देना पड़ेगा कि मैं इतने पीड़ा में इतने दिन आपने मुझे जेल में विदाउट एनी रीज़न रखा है, तो इसका जवाब आपको ज़रूर देना पड़ेगा। उसके बाद मैंने चार दिन लीलावती हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट ली बिना कोई कारण, और उस वक्त भी डॉक्टर मुझे छोड़ नहीं रहे थे लीलावती से, they were not get giving me discharge. उन्होंने मुझसे लिख के लिया इसके बाद अगर कुछ होता है तो it is on your part, हम जिम्मेदारी नहीं लेते हैं।
और ये हेल्थ कॉम्प्लिकेशन आपके पहले से थे या हॉस्पिटल में या जेल में?
यस सर, मेरे जो भी कॉम्प्लिकेशंस थे बहुत माइनर थे और वो ठीक हो गए थे, तो कुछ वो एग्रीवेट हो गए जब आप छः सात घंटे कंटिन्यू एक जगह पे खड़े रहते हैं।
हम्म। पर वो एग्रीवेट हो गए वहाँ पे।
उसके बाद वो जिस तरीके से उसने टर्न ओवर किया,
वही वहीं की वो तस्वीर है, आप हॉस्पिटल में हैं, आप वहाँ खड़े हुए हैं, जो एक तस्वीर भी वायरल हुई है।
यस वो तो बाद में आए सर, जब मेरा बेल होने के बाद,
नहीं, वो तो मैं हॉस्पिटल बाद में गया, लास्ट में जमानत होने के बाद, बेल होने के बाद।
बेल के बाद ही, हाँ।
तो बिकॉज मेरा ऐसी पोजीशन नहीं थी कि मैं घर पे जाके एक दिन भी रह पाती थी, जो पेन के साथ मैं जेल में रही because I had no option sir. मेरे साथ में जो ट्रीटमेंट अंदर हो रही थी, और एक मैच्योर्ड व्यक्ति, लोक प्रतिनिधि, 25 लाख लोगों को रिप्रेजेंट करने वाली, जब खुद बोल रही है और खुद जो कांस्टेबल अंदर जेल में काम करे वो खुद देख रहे कि she is in a pain, उसके बावजूद मेरे साथ ऐसा ट्रीट होता है। मुझे लगता है वो ट्रीटमेंट लेना मेरे लिए इतनी आवश्यकता थी हॉस्पिटल में जाके कि जब मैंने डिस्चार्ज ली तब मैंने फोर्सफुली डिस्चार्ज ली डॉक्टर से कह के कि it is not my mentally I am not okay कि अभी मैं तेरह दिन जेल में, फिर उसके बाद पाँच सात दिन आठ दिन और हॉस्पिटल में, I want to go home and take, I am becoming a home sick for me.
I want to go home.
तब मैंने उनसे ली, तब मैंने उन, उन्होंने मेरे से गारंटी एक लेटर लिखवा के लिया कि it is your responsibility now. तो मैंने जो भी हुआ मेरे साथ वो हर एक चीज़ सच्चाई से रखी है सर। मैं बहुत ऑन, मैं
आपने विशेषाधिकार हनन वाले में भी कमेटी के सामने ये बातें सब रखी हैं।
हाँ, मैंने हर एक चीज़ रखी सर। उन्होंने क्रॉस करें, क्रॉस क्वेश्चन पूछे, मैंने जो भी चीज़ें थी वो एकदम ट्रूथफुली मेरे मेरे प्रिविलेज कमेटी के सामने मैंने रखी।
आपको ऐसा लगता है कि ठाकरे सरकार पर्सनल वेंडेटा कर रही है?
यस,
हंड्रेड परसेंट सर, पूरे तरीके से वो जो भी सी क्रिटिसिज्म संविधान ने हर एक व्यक्ति को, ये देश में रहने वाले को ये राइट्स दिया है कि फ्रीडम ऑफ स्पीच, आपको अगर किसी को क्रिटिसिज्म करना है, आपको किसी की विचारधारा नहीं पसंद, आपको किसी का काम नहीं पसंद, अगर कोई महाराष्ट्र के हित में नहीं काम कर रहा है, विरोध में काम कर रहा है, so it is my duty sir as a representing people, मेरी ड्यूटी है और वो मैं ड्यूटी करूँगी।
हम्म।
चौदह दिन नहीं, उनको जितने अत्याचार कर रहे हैं उतने कर लीजिए, पर मेरे महाराष्ट्र के हित में मैं काम करना नहीं छोड़ूंगी सर।
एक सवाल बार बार पूछा जा रहा है आप दोनों से ही कि आप निर्दलीय लड़ी जीती, आप निर्दलीय हैं, भविष्य में भी आप लोग निर्दलीय रहेंगे, अपनी कोई पार्टी बनाएंगे या किसी?
सर ऑलरेडी हमारी छोटा पार्टी है ही, हम उनके और हमने हमेशा लोगों के निर्णय पे युवा
हाँ,
वाई
स्वाभिमान
वो तो संगठन है, वो एक राजनीतिक
वाई एस पी नहीं
यस या
दल के तौर पर रजिस्टर्ड है।
रजिस्टर्ड किया सर,
रजिस्टर्ड है वो।
अच्छा,
वाई एस पी के नाम से।
और आ, मैं आपको एक नहीं
हम्म, तो उसी का विस्तार करेंगे या जैसे कई लोग बोले कि भाजपा में जा सकते हैं?
सर मैं आपको बताती हूँ, मैं इंडिपेंडेंट भी जब लड़े हमने चुनाव, तो लोगों के ही विचारधाराओं से हमने इंडिपेंडेंट का भी चुनाव लड़ा। जब लोगों के तरफ से आवाज़ आई कि आप इंडिपेंडेंट अपने पार्टी के ऊपर ही आप लड़िए, आपके संगठना पे, और हम आपको साथ देंगे, आगे जो मेरे आ, लोग कहेंगे उसी विचारधारा को हम आगे बढ़ाएंगे,
सर हम देश के पंतप्रधान मोदी जी और देश के गृहमंत्री Amit Shah जी और राज्य के विरोधी पक्ष नेता देवेंद्र फडणवीस जी उनके साथ है, रहेंगे, क्योंकि उनकी विचारधारा, उनका काम और उनके जो कमिटमेंट है पब्लिक के प्रति, वो जो प्रामाणिकता से काम कर रहे हैं, उनके साथ हम लोग काम करेंगे।
के साथ हैं रहेंगे।
चलिए, Neta Ji Ghere Mein आज की बातचीत यहीं पर खत्म होती है। आपने सांसद Navneet Rana और विधायक रवि राणा के वक्तव्य सुने, उनके हिस्से की तमाम इल्ज़ामों पर सफाई भी सुनी। इस बातचीत के बारे में आपकी क्या राय है ज़रूर बताइए, और आप दोनों को भविष्य के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।
बहुत बहुत नमस्कार।
आपने इतना समय दिया, सवालों के जवाब दिए, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहिए The Lallantop.